भारत का अतीद बहत गोरव शाली रहा है साप्रथमा संस्कृति यही विश्वारा एक और विश्वारा गोरव शाली संस्कृतिक अतीद है इन करोड़ों वर्षों में हमें बहुत उचाईया देखी है भारत का संस्कृतिक, आध्यात्मिक, धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनेतिक, उतकर्ष पोड़े विश्व में सबसे उचा था, महाम था, भारत एक आगर्ष राष्ट रहा सबसे पहले मानविय स्ष्ष्टिक की पत्ति, यहीं हिमाले क्षित्र से हुई है और दुनिया में सबसे पहले जयान का आलोग भी भारत से ही उत्तन हुआ जयान का परतम आलोग इसी देश से उत्तन हुआ लेकिन इस गर्व के साथ साथ कुछ ऐसे गहरे दर्द भी है हमारे अतीत में जिसके कान से आज ये भारत की दुर्द शाथ हमें अपने आँखों से देखने को मिलती है भारत के सामने बहुत चनोते हैं चारों तरफ गंदगी गरीबी भूख अभाव असिक्षा बेरुजगारी जिन संख्या की बेहताशा विद्धी द्रिद्रता ये सब हमें अन्दर तक आहट करती है जो देश दुनिया का सिर मोर रहा अकिर इसकी ये दुनिय दशा क्यों जो देश दुनिया की सबसे बड़े महशक्त रहा आर्ठिक दृष्टे से अध्यात्मिक दृष्ष्टे से सांस्क congratulate दिश्टी से राजनेतिक दिश्टी से उस देश की यह दुरुदसा यह देनी आवस्था उस देश میں बीमानी उस देश में व्रश्टाचार उस्धिष्ट में दुराचार वगुचार हिंसा नकसरवाद चारो तरप चनूती हमों भाई खड़िये पूरी दुनिया में आज हमारा वो सम्मान नहीं है जो होना चाहिए थे जो अतीत में हमारा सम्मान था पूरी दुनिया में ये जो आज हमारे सामने जो परिस्टी है इसके बीज बहुत पहले बोई गए थे देखो कुछ चीजों का परिणाम तुरंत मिलता है जैसे अभी नीम के पत्ते खाओ कड़वा हो जाता है एक दम मूँ नीम का पेड़ तेयार होने में वक्त लगता है अभी आम खाओ मूँ मीठा हो जाता है तुरंत लेकिन उसके लिए आम का पेड़ तेयार होने में वक्त लगता है ये तो अच्छे परिणामों की मैं बात कर रहा हूँ खराप परिणाम दे कुछ तुरंत आते हैं कुछ देर से आते हैं आज हम जहां खड़े हैं इस दुर्दशा के इस देनी अवस्था के इस गरीबी भूख अभाव के बीज वर्शों पहले बोदिये गए थी सद्यों पहले बोदिये गए थी भारत ने हमारे पुर्वजों ने बहुत कुछ अच्छा भी किया और उसी के काण से आज अच्छाई सच्चाई और जो हमारे देश में संपत्ती संस्कृती जो कुछ बचीवी है उसके पीछे बहुत बड़ा पुर्शार्थ हमारे महापुर्शों का रा है लेकिन जो आज हमारी दुर्टशा इसके पीछे कुछे हमारे पुर्वजों ने भूले भी की हैं गल्तियां भी की है और इतिहास इसलिए होता है कि उन भूलों से उन गल्तियां से हमसबक सीखें कि दुआना से उनको नाद हो रहें कुछ भूले हमने हजारों वर्ष पहले की अब ये लाखों वर्ष पहले की अलग लग काल खंड में हमने अलग लग भूले की कुछ राजने टेक भूलती हमारी कुछ आर्थ टेक भूले की हमने कुछ सामाजी टेक भूले टी हमारी कुछ धार में कुछ भूले थी हमारी और कुछ राजने तक भूले गल्तिया और उन राजने तक गल्तियों का और राजने तक भूलों का पर नाम हमाज सक भोग रहे कश्मीर की समस्या यह हमारी राजने तक भूल है और कुछ भी नहीं है तेलास मान सरोवर आज हमारे पास में नहीं तो कुछ भी नेक राजने तिक भूल है देश खंड खंड हुआ खंड भारत जो अफगारिस्तान से लेकर के वर्मा तक और इधर तिबबत से लेकर के और श्रंका तक जो अखंड भारत था वो टूटा बटा ये राजने तिक भूल थी है हमारे पुरवजों की उसमें भी जो राजने तिक लोग थे जिनके हाथों में देश का ने तृत तो था उनके काड़ से ये भारत वे चारों तरफ हमारे जो बड़ोसी देश जिनको हम बोलते हैं वो हमारे लिए आज हर दिन चुनोती बनते हैं हर दिन हमारे लिए खत्रा बने रहते हैं हमारे देश के नागरिकों के लिए चाहे अफगानिस्तान हो चाहे पाकिस्तान हो चाहे वर्मा हो चाहे बंगलादेश हो चाहे चीन हो चाहे श्रंका चारों तरफ से हमारे ये जो देश हैं ये आज हमारे लिए चुनोते बने वे खत्रा बने वे और ये बेज हमारे ही कुछ कुछ पुरुजों की द्वारब होए हुए उनकी राजनेतिक गल्तियों से राजनेतिक भूलों से उनके ठीक समय पर सही नवना न करने के काड़ से गलत नवना लिये गई राजनेतिक भूल आजाद होने के बाद में हमने एक और भूल कर दी 15 अगस 19 से 14 को जैसे अंग्रेज चला रहे थे वैसे देश को चलने लग गए फिर आजादी किस बात की खाली चेहरे बदल गए हमने सिक्षा व्यवस्था को नहीं बदला चिकितसा व्यवस्था को नहीं बदला अर्थ व्यवस्था को नहीं बदला हमने देश की क्रिस्टी व्यवस्था को नहीं बदला हमने देश की राजनेतिक व्यवस्था को नहीं बदला प्रसासने की व्यवस्था को नहीं बदला जुडिसली सिस्टम को हमने चेंज नहीं किया आईटने स्टेशन सिस्टम हमने जियो काती हूं अड़ोप्टर कर लिया क्या हो दो दो रहा बिरसल इन बातों को समझने की आज हमें इसलिए जरूर रहता है कि पहले राजने तिक भूले हुई है गलतियां की है सही नड़े नहीं किया गए भाषा को लेकर के हमने भूले की सिक्षा व्यवस्था को लेकर की भूले की बहुत भूले हुई है बहुत गलतिया हुई है इससे पहले जाएं तो संधिया करके हमने भूले की है अच्छी संधिया होनी जाहिए लेकिन हमने विदेशियों के दबाव में आकर के संधियां की इस्टी इंडिया कंपनी से हमने संधिय कर ली उससे दिश पराधिंता के द्वार हमने खोल दी राजने तिक भूले की विदेशिया करांताओं के साथ हमने भूले की प्रिशुराच चोहान जो डेश का अंतिम ठक्रवर्ती सम्राट मुहमद गोरी को चोदे बार पराजित किया छोड़ दिया हर बार अरे शत्रु आतताई देश का दुस्मन उसको कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए उसको तो भगवान के आप हिस देना चाहिए हुम हुले आ adop team कर रहे विर्श का देश के दुस्मना उनको हम आज भी जिन को फारसी पर लटका देना चाहिए था उनको हम अपनी जेलों में बिठा करके खिर पुरी खिला रहे हैं कि याने खिला रहे हैं क्या क्या कर रहें पहले भारत के राजनायतिक सामराज्जे का अन्तु हुआ उसमें राजनायतिक भूले धी हमारी। बारत के आर्थ फिक्स हमराज्जे का अंतुआ रे बोले ये तो कुछ नहीं माया तो आनी जानी है ये तो हाथ का मैल है हमने माया की निंदा की जगत की निंदा की सब धन और दोलत विदेशे लोट लोट करके लेके गए रोबर्ट का एकेले की बात हम सुनते है कि उसने यूसो बड़े पाने के जाज सोने चांदी हीरी जवारात के भर करके लूट दे रहे और हम बैठे बैठे देखते रहे हमारे मंदिर लुट गए हमारे धर्मस्तान लुट गए हमारा धन लुट गया हमारी दोलत लुट गई सब कुछ होता रहा है और अमान हो करके बैठे रहे हैं मुझे क्या बस सारा देश का वैभ हो लुट गया आर्थिक भूल सुस्करतिक भूल अध्यात्मिक भूल हमने अध्यात्मिकता को दरीद्रता मान लिया पलाइन को ही सन्यास मान लिया आज हम कर्म कर रहे हैं मुझे ही लग प्रश्र करते हैं बाबा आप काम क्यों करते हो बाबा आप आईरवीद की समृद्धी क्यों कर रहे हो बाबा आप देश को क्यों जगा रहे हो आप देश के जो जलंत प्रश्र हैं उनके उपर आप बात क्यों कहते हो हम इनको क्यों न पूरू से हम जब देखते हैं इसा के पश्षाट यहाँ पर सिकंदर आया उसको भी पूरू ने पराजित कर दिया फिर भी परास्त करने के बाद भी छोड़ दिया जिन्दा ही जाओ कितना प्राक्रमी राजा था अशूद लेकिन बाद में उसने भी हिंसा का ऐसा आलाप आलापन सुरू किया कि जो हिंसा शत्रू को परास्त करने के लिए थी आततायों को असरू का संघार करने के लिए हुआ करते थी आततायी का अंत करना अप्राधी का दुराचारी विचारी का अंत करना ये हिनसा नहीं है इनसा ही है वेदू में आज़ आई इसके लिए उठो वीरो जागो आततायो कांत करो ये वेद कादेश है वेदी की हिनसा हिनसा न भवती हमने अपना राज धर्म बुला दिया राश्ट धर्म बुला दिया भगवान श्रीकिष्ण की नीती को बुला दिया योगिश्य भगवान श्रीकिष्ण की नीती है जो अपराधिया अतताई है जो दुराचारी है वो विचारी है जो मानवता के शत्रू है वो लंपट है उनका किसी भी नीती से उनका अंत करना चाहिए बस यही धर्म है बहुत हमसे गलतियां होते रहे भूलе होते रहे इसी संदर्म में आपका मर्गदर्शन करने के लिए क्या-क्या हमने भूले की क्या-क्या हमने गलतियां की क्या क्या हमने गलत नणे लिए जिसके कान से आज भारत की यह देनी अदशा बनी है दुर्दशा हुई है इस संदर में व्याख्यान देने के लिए भाराजीव जी जो वर्षों से इतिहास का अध्यन कर रहे हैं और पूरा जीवन जेनों ने इस भारत साविमान की इस विराठ यज्य में समर्पित किया है मैं उनको आमन्देत करता हूँ आज की सुद्वोधन के लिए परम पुझनिय स्वामी जी सभी सम्माननी बहनों भाईयो आज मैं आपसे संबाद करूँगा भारत देश की उन भूलों के बारे में जिनके करने पर हमने बहुत कुछ खोया अपने देश का एक किसी कवी ने कहा है लहमों में खता की थी सदियों में सजा पाई मानि भूल कोई होती है वो किसी छण विशेश पर होती है लेकिन उसकी सजा पूरे के पूरी सब्विता पूरी संस्कृती और पूरे समाज को सदियों तक भूगतनी पड़ती है सेकड़ों सालों तक वो सजा हम भूगतते रहते हैं छोटी सी एक भूल किसी छण में हमसे हो जाती है तो भारत देश के इतिहास में आजादी के पिछले 63 वर्षों में क्या-क्या ऐसी बड़ी भूले हुई है जिनकी सजा हमारा पूरा समाज और देश अभी तक पा रहा है और आजादी के पहले हमसे ऐसी क्या भूले हुई है जिनकी सजा अभी तक हमारे देश और समाज को मिल रही है ये दो हिस्सों में मेरे व्याख्यान को विभाजित करूँगा व्याख्यान का प्रथम भाग होगा आज़ादी के बाद हमसे जो भूले हुई पिछले 63 वर्षों में और व्याख्यान का दूसरा और अंतिम हिस्सा होगा आज़ादी के पूर्व हम से जो भूले हुई मैंने इसमें जो कालखंड लिया है जो समय लिया है वो आज से लेकर लगबग पिछले धाई सो वर्षों तक का है तटस्त रूप से, निश्पक्ष रूप से हम सब उन भूलों के बारे में गंभीरता से चिंतन करें और आने वाले समय में भारत स्वाबिमान के अभयान में जब हम लगें और एक संगठन के रूप में हम काम करें तो इस बात का हम हमेशा ध्यान रखें कि जो भूलें हमारे पूरवजों ने कर दी, पुर्खों ने कर दी वो भूलें हमें हमारे संगठन में नहीं दोरानी है क्योंकि भूलों को दोराया नहीं जाता भूलों को जो दोराते हैं वो अपना इतिहास नहीं बना सकते उनका कोई भविश्य नहीं हो सकता वो बरतमान में ही दफन हो जाते हैं दुनिया में सबसे अच्छी सब्विताएं वो मानी जाती है जो अपनी भूलों का सुधार करती चली जाती है और दुनिया में वही सब्विताएं जीवंत मानी जाती है जो अपनी भूलों का सुधार समय के अनुसार करती रहती है तो भारत की सब्विता के बारे में हम मानते हैं कि ये बहुत पुरानी सब्विता है और शायद इस समय दुनिया में सबसे पुरानी जीवित सब्विता है बहुत सारी सब्धिता आई और चली गई लेकिन भवारती सब्धिता अभी तक जीवित है पूरी दुनिया में तौशाइद इसलिए कि समय के साम हमने भूलों का परिश्कार करना सीखा है तो भविश्य में भी हम इन भूलों का परिशकार अपने जीवन में और समाज में कर पाएंगे इस द्रश्टी से थोड़ी सी बाते में रख पाऊंगा क्योंकि भूलें तो बहुत हैं लेकिन जिन भूलों ने हमारा पूरा इतिहास बदल दिया हमारा भूगोल बदल दिया हमारी सब्विता हमारी संस्कृती को पूरे गहरे तक मत डाला जिन भूलों ने हमारी अर्थ व्यवस्था को पूरी तरह से चौपट कर दिया जिन भूलों के कारण देश के टुकड़े हो गए ऐसी कुछ गंबीर भूलों की तरफ आपका ध्याना करशित करूँगा आजादी के पिछले 63 वर्षों में सबसे बड़ी और सबसे पहली भूल जो हम से हुई वो ये कि जब हम 15 अगस 1947 को आजाद हुए तो उससे एक दिन पहले हमने भारत का बटवारा सुईकार कर लिया ये हमारी बहुत बड़ी राजनेतिक भूल थी जो आज सारी दुनिया के विशेशग्यों के द्वारा कही जा रही है कि भारत ने अगर अपना बटवारा सुईकार नहीं किया होता तो आज का भारत दुनिया में कुछ और होता लेकिन 14 अगस 1947 को हमने भारत से अलग एक पाकिस्तान देश बनना मंजूर करा लिया या हमने सुईकार कर लिया कि पाकिस्तान नाम का एक देश इस देश की जमीन पर बन जाएगा ये हमारी बहुत बड़ी भूल साबित हुई है पिछले 63 वर्शों में आपके बन में सवाल आया कि ये भूल किस से हुई हमारे देश के लोगों ने पाकिस्तान को सुईकार किया या हमारे देश के नेताओं ने पाकिस्तान बनवा दिया लोगों की बात अगर मैं करूँ आपसे तो 1937 से भारत में एक राजनेतिक पार्टी बनी मुहम्मद अली जिन्ना उसके अध्यक्ष हुआ करते थे और उस राजनेतिक पार्टी ने भारत देश में पाकिस्तान की मांग करना शुरू किया लेकिन आपको सुनकर ये हैरानी होगी कि मुहम्मद अली जिन्ना अपनी पार्टी की तरफ से जो मांग कर रहे थे कि हमें पाकिस्तान नाम का अलग देश चाहिए धर्म के आधार पर संप्रदाई के आधार पर हमें एक अलग देश चाहिए मुस्लिम संप्रदाई को एक अलग देश चाहिए या मुस्लिम सब्विता को एक अलग देश चाहिए इस मांग को भारत के मुसल्मानों ने कभी भी समर्थन नहीं दिया भारत के मुसल्मानों की इस बात के लिए तारीफ करनी पड़ेगी कि जिन्ना के द्वारा की गई इस मांग को भारत के मुसल्मानों ने कभी भी समर्थन नहीं दिया भारत के मुसल्मानों ने कभी भी पाकिस्तान की मांग को मन्जूर नहीं किया तो आप बोलेंगे फिर जिन्ना कैसे सफल हो गया और जिन्ना की राजने तिक पार्टी कैसे सफल हो गई पाकिस्तान बनवाने में भारत के मुसल्मानों ने जिन्ना का समर्थन नहीं किया मैं आपको बहुत विनम्रता पूर्वक एक दो ऐसी घटना है सुनाना चाहता हूं कि भारत के मुसल्मानों का जिन्ना के प्रती कैसा रवया था कई बार जिन्ना मुसल्मानों के बीच में व्याख्यान देने जाता था और मुसल्मानों को इस बात के लिए उकसाता था कि तुमको अलग पाकिस्तान लेना चाहिए तुमको अलग देश बनाना चाहिए सब तरह का विश्व वो लोगों के मन में भरता था तो कई सभाओं में जिन्ना का स्वागत जूतों की महला के साथ होता था लोग गुसे में आते थे एक सभा में तो उसको लाहूर की एक सभा थी जिसके बहुत सारे दस्तावेज उपलब्द हैं जिन्ना को जूतों की महला डाल दी लोगों ने गले में और का भाग जाओ यहां से हमें पाकिस्तान नहीं चाहिए हमें तो इसी भारत में रहना है हमें अलग देश नहीं चाहिए क्योंकि अलग देश होकर हमारा अस्तित तो खत्रे में पड़ जाएगा जो मुस्लिम दूसरे नेता हुआ करते थे वो यह कहा करते थे कि अगर अलग पाकिस्तान बना तो एक तरफ तो भारत है ही हमेशा और दूसरी तरफ चीन बैठा है इतना ताकतवर देश कभी भी पाकिस्तान नेता थे फिरोशा करके एक बड़े मुस्लिम नेता हुए इस देश में ऐसे बहुत समझदार मुस्लिम नेता कहा करते थे कि पाकिस्तान अगर बना तो ना सुखी होगा ना समरुद शाली होगा ना संपत्ति शाली होगा उल्टा हमेशा दो देशों के बीच में फसा रहेगा और चक्की में घुनकी तरह से पिस्ता रहेगा एक तरफ चीन बैठा है दूसरी तरफ भारत तो है ही इसलिए जादा समझदार मुस्लिम नेता मानते नहीं थे जिन्ना की बात को फिर आप बोलेंगे फिर जिन्ना ऐसे आगे कैसे बढ़ गया वास्तविक्ता ये थी कि जिन्ना की ये जो मांग थी पाकिस्तान बनना चाहिए इसको अंग्रेजों का भरपूर समर्थन था और वास्तविक्ता जो मैं कहना चाहता हूँ आपसे जो एतिहासिक दस्तावेज हैं वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान जिन्ना को नहीं चाहिए था पाकिस्तान अंग्रेजों को चाहिए था अंग्रेजों की ये कुटिल नीती थी उनकी ये कूट नीती थी या उनकी ये दुर नीती थी कि वो भारत को तोड़ कर यहां से छोड़ कर जाएं अंग्रेजों का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे पिछले 500 वर्षों का दुनिया के लगबग 71 देशों को उन्होंने गुलाम बनाया पिछले 500 वर्षों में Australia उनका गुलाम हुआ, New Zealand उनका गुलाम हुआ, Singapore उनका गुलाम हुआ, Hong Kong, Taiwan को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया भारत के पड़ोसी बहुत सारे देश, इंडोनेशिया, मलेशिया अंग्रेजों की गुलामी में गए चीन भी गुलाम रहा काफी दिनों तक अंग्रेजों का जापान को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया दुनिया के ऐसे 71 देशों में अमेरिका कनाडा भी अंग्रेजों के गुलाम रहे है ऐसे 71 देशों में जहां जहां अंग्रेजों ने अपना सामराज इस्थापित किया था उन सभी देशों को छोड़ने से पहले अंग्रेजों ने उनका बटवारा किया था अफरीका का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे तो अफरीका में अंग्रेजों ने साड़े चार सो वर्षों की गुलामी लाई थी या साड़े चार सो वर्षों तक अफरीका में अंग्रेजों का सामराजी चला था और अफरीका के एक एक देश को सीधी सरल रेखा में उन्होंने बांट दिया अगर आप थोड़ा सा विश्व के मानचित्र का अध्यन करेंगे तो अफरीका का नक्षा अगर आप देखेंगे तो अफरीका के जो देश हैं जैसे नाइजीरिया है जैसे सोमालिया है जैसे एथियोपिया है जैसे जिंबाब्बे है ऐसे अफ्रीका के छोटे बड़े देशों को आप देखेंगे नक्षे में तो सभी देशों की सीमा रेखा है एक सरल रेखा है, स्ट्रेट लाइन है कोई देश चौकूर है, कोई तिकोना है कोई चनपंचकोनी है, कोई शटकोनी है इस तरह से देशों को काटा है भारत की सीमा को देखो अंग्रेज तो भारत को खंडगंड तोड़ना चाहते थे वो तो भारत देश के ऊपर भगवान की क्रपा हुई कि सरदार बल्लब भाई पटेल जैसा लहोपुरुश हम को बेज दिया उसी समय में और उनकी दूर द्रश्टी थी उन्होंने तो भारत के 565 टुकड़े करना चाहते थे और भारत को वो ऐसे ही बांटने की योजना लेके आये थे जैसे अफरीका को उन्होंने बाटा तो अफरीका के देशों के बारे में आप ध्यान से देखेंगे सभी देशों की सीमा एं स्ट्रेट लाइन में हैं सीधी सरल रेखा ह ऐसे माटा है अंग्रेजोंने मन मानी से मन मरजी से तो अंग्रेजों की योजना थी जैसे अफरीका में उन्होंने किया कि देश को छोड़ा तो बटवारा कराया उस देश का खंड खंड तोड़ा उस पूरे अफरीका के लोगों को वैसे ही उनकी योजना भारत के लिए थ कि भारत को वो छोडेंगे तो एक देश नहीं रहने देंगे उसको खंड खंड तोडेंगे तो उन्होंने क्या किया भारत में 565 रियासतें हुआ करती थी उनके राजा हुआ करते थे उनको भढ़काना शुरू किया उकसाना शुरू किया और हर एक राजा को अंग्रेज ये क कहा करते थे प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से कि आप चाहो तो भारत से अलग हो सकते हो और जादा तर राजा ये कहा करते थे नहीं हमको तो भारत में विलय होना है भारत में मिलना है तो फिर अंग्रेज उनको और चिड़ाने के लिए कहते थे कि फिर आपकी मर जी कामयाब नहीं हो पाई क्योंकि उनकी योजना को नाकामयाब करने के लिए सरदार बल्लब भाई पटेल ने रात दिन एक कर दिया था और जी जान लगा दिया था इसलिए भारत की अधिकांश रियासत हैं तीन को छोड़कर एक रियासत थी जम्मू काश्मीर एक रियासत थी उसका नाम था जूनागर जो गुजरात में है समुद्र के किनारे है और एक रियासत थी हैदराबाद ये तीन रियासतों को छोड़कर 562 रियासतों ने अंग्रेजों की किसी बात को नहीं माना था और उन्होंने संकल प्लिया था कि भारत की आजादी के साथ हम भारत में ही रहेंगे भारत में ही विले होंगे हमारा भारत से अलग कोई अस्तितु नहीं है तो अंग्रेजों की चाल कामयाब नहीं हुई 562 रियासतों ने भारत में मिलने का फैसला किया था और वो विले हु गए तीन रियासते अंग्रेजों की चाल में फसी थी जम्मू काश्मीर फसा, हैदराबाद फसा और जुनागर फसा इन तीन रियासतों को अंग्रेजों ने बढ़का रखा था कि आप भारत में मिलोगे तो कोई फाइदा नहीं है आप भारत से अलग हो जाओ, एक नया राष्ट बनाओ तो जम्मू काश्मीर में ये मांग शुरू हुई थी कि हम भारत से अलग एक नया राष्ट बनाएंगे इसी तरह जुनागर का जो राजा था, वो मुसल्मान था उसने ये कहना शुरू किया था, कि हम तो पाकिस्तान में जाके मिलेंगे और हैदराबाद का जो निजाम था, वो भी ऐसी बातें करता था वो कहता था, या तो मैं स्वतंत रहूं, नहीं तो मैं पाकिस्तान में जाऊं, भारत में तो नहीं मिलूंगा लेकिन सरदार पटेल की होशियारी ने और सरदार पटेल की बुद्धिमत्ता ने इन तीनों राज्यों को थोड़े समय के बाद फिर से भारत में मिला लिया था अंग्रेजों का साशन खतम होने के बाद ये तीनों रियासते भारत में आकर मिली ये एक कहानी है जो हमारी समझ अंग्रेजों के बारे में बनाने के लिए जानने के लिए आवश्यकता है दूसरी एक कहानी कि जब अंग्रेजों को ये समझ में आने लगा कि जादतर भारत की रियासतें अलग नहीं हो रही है वो सब भारत में ही मिलने को तैयार हैं तब उन्होंने जिन्ना को अपनी मोहरा बना कर अपनी गुटी बना कर खेलना शुरू किया जिन्ना को अंग्रेजों ने एक प्यादे की तरह से इस्तेमाल किया शत्रंज का जो खेल होता है ना उसमें कुछ प्यादे होते हैं वैसे ही जिन्ना अंग्रेजों का प्यादा बना और जिन्ना के पीछे अंग्रेज तब से लगे हुए थे जब मुहम्मद अली जिन्ना लंदन में वकालत पढ़ने के लिए गया था बैरिस्टर हुआ था वो लंदन से उसने पढ़ाई की थी तब से अंग्रेजों ने जिन्ना को देख रखा था और जब वो भारत लोटा तो सब तरह का सहयोग करके जिन्ना की एक पार्टी खड़ी की जिसका नाम मुस्लिम लीग पढ़ा ये मुस्लिम लीग को बनाने के लिए सारा पैसा अंग्रेजों ने दिया जिन्ना को और ना सिर्फ पैसा दिया बलकि अंग्रेजों ने अपने अखवारों में मुस्लिम लीग के बारे में चर्चा और बखान करवाना शुरू किया अंग्रेजों के जो अखवार निकला करते थे इस भारत देश में जिन्ना की पार्टी के बारे में खुब बड़ी-बड़ी खबरें छपती थी छोटा सा कोई कारिक्रम जिन्ना की पार्टी करे तो अंग्रेजों के अखवार में मुख प्रश्ट पर उसका समाचार छपता था और इस तरह से जिन्ना को हवा भरी अंग्रेजों ने और धीरे धीरे तयार किया कि तुम तो अलग देश मांगो पाकिस्तान भारत में रहने की तुमें कोई जरूरत नहीं है और इस तरह से जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग करना शुरू किया लेकिन भला हो भारत के मुसल्मानों का उन्होंने जिन्ना का समर्थन नहीं किया फिर धीरे धीरे अंग्रेजों ने कुछ मुसल्मानों को बंगाल के कुछ मुसल्मानों को और खासकर बिहार के कुछ मुसल्मानों को जो जिन्ना के साथ थे पैसे दे कर, फंड दे कर, रिश्वत दे कर, लालच दे कर, घूस दे कर तैयार करवाना शुरू किया कि तुम भी पाकिस्तान मांगो तो बंगाल में एक नेता निकल आया उसका नाम था सोहरा वर्दी और वो जिन्ना के साथ मिलके एक दूसरा नेता बना जिसने का मुझे पाकिस्तान चाहिए हमें पाकिस्तान चाहिए हमें संप्रदाई के आधार पर बटवारा चाहिए तो इस तरह से पाकिस्तान की मांग 1937 के बाद इस देश में खड़ी की गई अंग्रेजों की पूरी ताकत उसमें लगी पैसा लगा उनकी शक्ती लगी उनकी अकल लगी उनकी बुद्धी लगी और इस तरह से ये बाद बढ़ती चली गई बाद में क्या हुआ 1942 में अंग्रेजों ने दूसरे विश्युद में जब उनकी बहुत बुरी हालत हो गई दूसरा विश्युद 1949 से शुरू हो गया था और जर्मनी ने अंग्रेजों की कमर तोड़ दी थी उस समय जर्मनी का जो हिटलर था उसने अंग्रेजों को इतना मारा था इतना पीटा था कि हाल खराब हो गया था इनका बम गिराये थे इतने पूरे इंग्लेंड पर कि लाकों लोग मर गए थे और यूरोप के और देश जो अंग्रेजों को मदद कर रहे थे वो भी पिट गए थे तो अंग्रेजों की 1942 तक हालत बहुत खराब हो गई तो अंग्रेजों ने परोक शुरूप से ये कहना शुरू कर दिया कि शायद भारत में वो जादा दिन नहीं रह पाएंगे या भारत में जादा साशन नहीं कर पाएंगे और 1945 में जब दूसरा विशुद खतम हो गया और अंग्रेजों की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से द्वस्थ हो गई तब तो अंग्रेजों ने खुल कर कहना शुरू कर दिया कि अब भारत छोड़ कर वो चले जाएंगे और 1946 में बाकाइदा उसकी गोशना हो गई और 1947 में 15 अगस्त को वो चले गई लेकिन जब 42 से अंग्रेजों का ये मन बन गया कि उनको भारत से चले जाना है छोड़ देना है तो उन्होंने भारत के नेताओं से बिना बताय हुए ट्रांसफर ओफ पावर की बात करना शुरू किया और उन नेताओं में बहुत महत्वण उनके लिए जिन्ना था और जिन्ना को फिर से उन्होंने यही बात समझाना कि अलग पाकिस्तान ले लो अलग देश ले लो तुम प्रदान मंत्री हो जाओगे तुम ऐसे हो जाओगे और ये सब चलना हो गया और आगे ये बढ़ता चला गया अंत में ये हुआ महात्मा गांदी एक बड़े नेता थे उस समय आज़ादी के अंदोलन के उन्होंने एक संकल प्ले रखा था वो ये कि भारत का बटवारा होगा नहीं किसी भी कीमत पर और महात्मा गांदी ने पूरे देश में ये एलान कर दिया था कि भारत बटेगा नहीं भारत एक रहेगा अखंड रहेगा अगर भारत का बटवारा कोई करना चाहता है तो उसको दिन में सपने देखना बंद कर देना चाहिए मैं होने नहीं दूंगा और एक दिन तो इतनी कठोर बात कही उन्होंने कि भारत का बटवारा बाद में होगा पहले मैं मरूंगा और मेरी लाश पे भारत का बटवारा होगा तो गांदी जी ने ये एलान कर रखा था और आपको शायद मालूम है ये बात कि भारत के करोणो नागरिक गांदी जी के साथ थे, तो करोणा लोग भी गांदी जी के संकल्प के साथ थे हिंदू हो, मुसल्मान हो सब लोग गांदी जी के साथ कहते थे कि हमें भी भारत का बटवारा नहीं कराना है तो माउंट बेटन नाम का एक आदिमी भेजा गया इंग्लेंड से, और उसको इसलिए बेजा गया, कि वो जाकर भारत का बटवारा कराने में मदद करे और माउंट बेटन को भारत में अंग्रेजों का आखरी वोईसराई माना जाता है आखरी गवर्नर जर्रल माना जाता है उसने आके जो गोटियां बिचाई उसके आधार पर भारत के बटवारे की प्रश्टबूमी तयार हुई उसने क्या किया जिन्ना को और ज़्यादा राजनेतिक महत्वा कांच्छा से प्रेरित कराके एकदम से पक्का खड़ा कर दिया कि हमको तो पाकिस्ता नहीं चाहिए तो बाचीत शुरू हुई और उस बाचीत में जो अंदर के दस्तावेज है जो मैं आज आप से कहना चाहता हूँ वो ये कि जिन्ना एक बार महत्मा गांदी से मिलने गया महत्मा गांदी ने जिन्ना को पूछा भई तुमको क्या चाहिए कि पाकिस्तान चाहिए क्यों चाहिए मुझे प्रधान मंत्री होने का है अलग मुसल्मानों का देश बनाने का है तो मात्मा गांदी ने का कि भारत के मुसल्मान तो चाहते नहीं कि अलग पाकिस्तान बने वो तो तुम्हारे साथ है नहीं तो जिन्ना ने कहा कि नहीं मेरे साथ बहुत मुसल्मान है तो गांदी जी ने कहा कि देश में एक जन्मत संग्रे करा लो तो जिन्ना उस बात से पीछे हट गया फिर गांदी जी ने बड़े प्रेम से समझाते हुए कहा कि तुमको प्रधानमंत्री ही होना है न तो भारत के हो जाओ इसमें क्या बुराई है लेकिन देश तो एक रहे देश तो नहीं तूटे तो जिन्ना तुरन तयार हो गया और गांदी जी को लगा कि इसकी यही कमजोरी है कि ये प्रधानमंत्री होना है इसको अब जिन्ना ने जब ये मान लिया कि मैं प्रधानमंत्री हो जाओं तो उसने का फिर भारत नहीं बटवारा मुझे करना फिर भारत को नहीं तोड़ना मानि प्रधानमंत्री पत चाहिए अब जिन्ना के सामने जो व्यक्ती थे प्रधान मंतरी पत के उम्मीदवार वो थे पंडित जवारलाल नहरू और उन्होंने एक ऐसी कड़वी बात कह दी जिसमें सारे देश की दिशा बदल गई मैंने आप से कहा था बहुत ध्यान से इस बात को सुनिएगा कि थोड़े से किसी छण विशेश पर हम एक मामूली सी भूल करते हैं और वो देश के लिए पूरा इतिहास बदल देती है जब नहरू जी के सामने ये बात आई कि जिन्ना प्रधान मंतरी बनने के लिए बात कर रहा है और वो देश का बटवारा नहीं चाहता तो गांदी जी ने संदेशा बिजबा दिया कि ठीक है जिन्ना को प्रधान मंतरी सुईकार कर लेने में कोई गलती नहीं है अगर देश तूटने से बचता है तो इसको प्रधान मंतरी सुईकार करने में कोई दिक्कत नहीं है नहरू जी ने एक बहुत कड़वा वाक्य कहा परमपुजनी स्वामी जी हम लोगों को बार बार ये कहते रहते और मैं इस बात को विशेश रूप से ध्यान से सुनता हूँ कि भाशा का प्रमाद नहीं होना चाहिए बोली में प्रमाद नहीं होना चाहिए और वो प्रमाद नहरू जी की बोली में आ गया नहरू जी ने पबलिक एक स्टेटमेंट कर दिया पूरे देश की जनता के सामने उनका बयान आ गया कि मैं मुहम्मद अली जिन्ना को अपने कैबिनेट के मंत्री मंडल के चपरासी के रूप में भी नहीं देख सकता पंडित जवारलाल नहरू ने ये कह दिया कि मैं मुहम्मद अली जिन्ना को अपने मंत्री मंडल के चपरासी के रूप में भी नहीं देख सकता माने सीधी सी बात है कि मैं उनको वो अपने मंत्री मंडल का चपरासी नहीं बना सकता प्रधायन मंत्री बनाना तो बहुत दूर की बात है और ये बात जिन्ना के दिल में तीर की तरह से चुप गई और जिन्ना ने फिर कहा कि अब तो मैं पाकिस्तान बना के ही रहूंगा चाहे जो हो जाए और यही अंग्रेज चाहते थे अंग्रेज और ने फिर उस मौके को लपक लिया और जिन्ना को थोड़ी और हवा दी और थोड़ा भड़का दिया और फिर उसने मारकाट शुरू करा दी एक डाइरेक्ट एक्शन प्लैन शुरू हुआ था बंगाल में और जिन्ना के मुस्लिम लीग पारिटी के जो सदसे हुआ करते थे उन्होंने तलवारे निकाल कर हिंदों का कतल याम शुरू कर दिया था बंगाल में और इस बयान के बाद सारी इस्थती और परिस्थती बदल गई महात्मा गांदी बहुत कोशश करते रहे कि किसी तरह से बात बन जाए लेकिन वो बात नहीं बनी और जिन्ना उसके बाद फिर माना नहीं और गांदी जी को मिलने भी नहीं आया फिर उसने कहा कि पंडी जवारला नहरू कहते हैं कि मैं उनके मंद्री मंदल का चपरासी बनने लाइक नहीं हूँ तब तो सवाली नहीं उठता अब तो मैं नया देश बना के ही रखूंगा और उसका प्रदान मंत्री बन के दिखाऊंगा अच्छा जिन्ना का जो एक डाक्टर था जो उसका इलाज करता था उस डाक्टर ने कोई सूचनाएं लोगों को भिजवाई थी और कॉंग्रेस के कई बड़े नेताओं को ये जानकरी दी थी कि ये जिन्ना जादा दिन का महमान नहीं है इसको बोन टी बी हो गई है ये दो चार छे महीने जिन्दा रहेगा उसके बाद मर जाएगा इसको प्रदान मंत्री अगर बनाना है तो बन लेने दो देश तो एक रहेगा बटवारा नहीं होगा लेकिन किसी ने उस डॉक्टर की बात पर ध्यान नहीं दिया और अंत मैं फिर वो हुआ अंग्रेज तो तैयार बैटे थे तो अंग्रेजों ने अपनी संसद में एक कानून पास कर दिया जिसका नाम था Indian Independence Act और इस कानून की परिभाशा में ये तैय किया गया कि इस कानून के पास होते ही भारत के दो हिस्से हो जाएंगे एक भारत रहेगा दूसरा पाकिस्तान हो जाएगा पाकिस्तान कहां कहां हो जाएगा उसकी सीमा तैय कर दी अंग्रेजों ने और भारत कहा कहा रहेगा उसकी सीमा तैकरदी अंग्रेजों ने और इस तरह से ये बटवारा हो गया और आपको इतिहास की एक सच्चा ही बताना चाहता हूँ जो दर्द देती है दिल में वो ये कि पाकिस्तान मिलने के थोड़े महीने के बाद ही जिन्ना मर गया सच में मर गया और वो टीवी से मर गया उसको बोन टीवी थी तो बार बार उसके डॉक्टर की बात याद आती है कि उसका डॉक्टर ये कहा करता था कि ये पाच्छे महीने का महमाने इसको बन लेने दो प्रधान मंतरी बाकी तो फिर पूरा देश हमारा ही है लेकिन किसी ने उस डॉक्टर की बात को गंभीरता से नहीं लिया अगर ले लिया होता तो भारत की ये एतिहासिक गलती हमसे नहीं हुई होती और पाकिस्तान नाम का देश अलग नहीं हुआ होता और ये भारत एक खंड देश रहता अब उसके बाद क्या हुआ कि जिनना तो मर गया और मरने के बाद फिर पाकिस्तान का जो हाल हुआ वो आपकी आँकों के सामने है उसमें मैं विस्तार में नहीं जाना चाहता क्योंकि पाकिस्तान के आंतरिक मामले में मैं दखल नहीं देना चाहता लेकिन जितना मामला भारत से जुड़ा हुआ है वो ये है अब इस मामले का अंतिम जो वो निकला सच बन के सामने कि बटवारा हुआ भारत पाकिस्तान तो मुसल्मानों को पाकिस्तान जाना है और हिंदुओं को पाकिस्तान से भारत आना है बहुत सारे मुसल्मानों ने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया और बहुत सारे हिंदुओं ने पाकिस्तान से भारत में आने को मना कर दिया तो फिर मारकाट शुरू हुई और सारी दुनिया का इतिहास इस बात का गवा है कि एक देश के दो टुकडे हुए तो इतने लाख लोगों की मारकाट कभी किसी देश में नहीं हुई जो भारत में हुई भारत और पाकिस्तान के बनने पर लाखों लोगों का कतले आम हुआ है उसके सही सही आंकड़े नहीं मिलते पाकिस्तान के आने वाले और भारत से पाकिस्तान जाने वाले लाखों लोगों का कतले आम हुआ लाखों माँ बेहन बेटियों की हिज़त लूटी गई लाखों छोटे छोटे बच्चों का कतले आम किया गया उस जमाने के दस्तावेज को पढ़ते हैं तो आँखों में आसू आते हैं भर भर के गाडियों में ट्रेनों में बसों में बेल गाडी में गोड़ा गाडी में खचर में लोग धेर के धेर इधर से उधर उधर से इधर जाते थे किसी को अपना घर छोड़ना पड़े संपत्ती छोड़नी पड़े अपनी सब्विता अपनी संस्कृती छोड़नी पड़े और उजड़ कर दूसरी जगे जाकर रहना पड़े इसका दर्द वही बता सकता है जिसका उजाल हुआ है घर और भारत में ऐसे लाखों परिवार है शायद मैं कहूं तो अब कुछ करोड परिवार ऐसे होंगे जो उजड़ कर पाकिस्तान से भारत में आए और सब कुछ उन्होंने वहां छोड़ा था कुछ नहीं ला पाए और यहां लाकर शूनने से उन्होंने अपना जीवन शुरू किया और आज भगवान की करपा से वो शिखर तक भी पहुँचे प्रणाम है उनकी महनत को बंदन है उनकी महनत को कि पाकिस्तान से उजड़ कर आए कुछ हाथ में नहीं था आकेले आए किसी की पत्नी छूट गई वहां पर किसी का पिता छूट गया किसी की बेटी छूट गई किसी की बहन छूट गई किसी की माँ छूट गई किसी का कुछ छूटा किसी का कुछ छूटा और किसी तरह से बारते पीटते भागते भूगते यहां आकर उन्होंने कहीं कहीं आशियाने बनाए और आशियाने बनाकर भारत देश को और अपनी इस मात्र भूमी को उन्होंने मान लिया कि अब यही हमारी मात्र भूमी है यही कर्म भूमी है और उसकी सेवा में लग गए और भगवान ने भी उनको उनकी मेहनत का फल दिया कि आज वो काफी अच्छे व्यवस्थित हैं लेकिन ये बटवारे का दर्द उनके दिल में जो टीस मारता रहता है ये शायद कब जाएगा मालूम नहीं है ये हमारी एक बहुत बड़ी एतिहास एक भूलती कुरसी के एक पद के लिए प्रदानमंत्री पद के लिए ऐसा सत्ता का समझोता नहीं हो सका जो सबको समावेश कर सके और उसी में ये सारा खेल खेल लिया और अंग्रेजों ने आग में घी डाल दिया उनका तो पहले से मन था कि पाकिस्तान को बनवाना ही है और ये हमारे देश में एक बड़ा उन्होंने विश्का बीज बो दिया अब ये विश्का बीज ऐसा हमारे लिए मुश्किल बन गया है गले की फास बन गया है ना निगलते बनता है ना उगलते बनता है अब वो जो तीन राज्य भारत में मिलने को तैयार नहीं थे जम्मू काश्मीर एक था जूनागर और एक था हैदराबाद तो बटवारा हो गया भारत की सरकार भारत में बन गई पाकिस्तान की सरकार पाकिस्तान में बन गई तब सरदार पटेल ने कोशिश की कि ये जो तीन इन तीनों राज्यों को भारत में मिलाने के लिए प्रयास किया जाए तो जूनागर राज्य को उन्होंने मिला लिया बाद में हैदराबाद भी भारत में मिल गया क्योंकि सरदार पटेल ने दोनों राजाओं को ये कहा था कि तुम पाकिस्तान जाना चाहते हो तो चले जाओ तुमारा राज्य पाकिस्तान नहीं जाएगा क्योंकि तुमारी जनता की इसके लिए अनुमती नहीं है हैदराबाद रियासत में सरदार बल्लब भाई पटेल ने एक आंतरिक सर्वेक्षन कराया था क्योंकि वो भारत के ग्रहम अंतरि बन चुके थे उन्होंने एक आंतरिक सर्वेक्षन ये कराया था कि हैदराबाद रियासत में रहने वाले लोगों से पूछो वो क्या चाहते तो पता चला 97 प्रतिशत लोगों ने ये कहा कि हम तो भारत में ही रहना चाहते हैं हमारा पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है तो सर्दार बल्लब भाई पटेल को होसला बढ़ा उत्सा बढ़ा और उन्होंने हैदराबाद की निजाम को कहा कि तुम को जाना है तो चले जाओ ये राज्य तो भारत में ही रहेगा क्योंकि यहां के नागरिकों का कहना है कि हम भारत में रहना चाहते हैं और हैदराबाद का निजाम फिर तैयार नहीं हुआ तो एक दिन सर्दार पटेल ने उनको संकेत में एक धमकी दी थी कि निजाम ये समझ लेना कि मैंने मेरे हातों में चूड़िया नहीं पहन रखी है जब तक मैं तुम्हें जहिल रहा हूँ तब तक जहिल रहा हूँ जिस दिन मेरे को ऐसा लगा कि अब सीमा खतम हो गई है जहिलने की तो दो चार घंटे ही लगेंगे भारत की एर फोर्स के जवान भारत की सेना के जवान तुमारे हैदराबाद में उतरेंगे और एक जटके में पूरा हैदराबाद भारत में मिल जाएगा और उसके समानां तर हैदराबाद रियासत में एक संग्राम चल रहा था पूरी रियासत को भारत में मिलाओ नाग्रीकों की तरफ से एक अंदोलन चल रहा था और इस अंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका थी आरे शमाज के नेताओं के आरे समाज के नेता पूरे हधराबद रियासत में उस समय सक्रिय थे और भारत के कुछ समाजवादी नेता जैसे श्री राम्मनोहर लोहिया और उनकी एक बड़ी फाज ये सब इस बात के लिए सक्रिये थे कि हिदराबाद को भारत में मिलाना है तो हिदराबाद रियासत के गाओं गाओं में ये नेता घूम घूम कर प्रचार कर रहे थे और जनता को समझा रहे थे कि आपको पाकिस्तान नहीं जाना है भारत में रहना है और इसी तरह से जूना गड़का हुआ जूना गड़का भी सारा का सारा राज इसी तरह से भारत में मिलाए गया अंत में जम्मू काश्मीर का मामला आया और जम्मू काश्मीर के मामले में हुआ ये था कि जम्मू काश्मीर के महराजा थे हरी सिंग उनके दिल में अंग्रेजों ने ये जोत जला दी अलग देश बनाना, अलग राष्ट बनाना, बफर इस्टेट बनाना और वो इसी का गाना गाते रहते थे और अंग्रेज उक्मन में था कि ये जम्मू कश्मीर तो अलग होई जाए जैसे पाकिस्तान अलग हुआ और अंग्रेज उस आग में घी डाल रहे थे उसी समय पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर पर हमला कर दिया और जैसे ही जम्मू कश्मीर पर हमला हुआ तो महराजा हरी सिंग के हाथ पाउँ फूल गए उनके पास पूरी सेना नहीं थी जो पाकिस्तान के हमले का सामना कर सके और महराजा हरी सिंग को ये दिख गया कि अब तो पाकिस्तान की सेना जम्मू तक पहुँचने वाली है अब ज़्यादा दूर नहीं है और अब तो ये श्रीनगर भी गया जम्मू भी गया सब कुछ गया तो उनके दिल में था कि एक स्वतंत राष्ट बनेगा अब तो लगा कि एक पाकिस्तानी राष्ट बन जाएगा तो अंत में उन्होंने हतियार डाले और सरदार बल्लब भाई पटेल के पास अपने प्रधान मंत्री को भेजा और कहा कि अब आप हमें बचाओ तो सरदार बल्लब भाई पटेल ने मुस्कराते हुए कहा कि हम क्यों बचाएं आपको क्यों बचाएं जम्मू कश्मीर तो भारत का अंग है नहीं और आप तो कहते हो कि हम स्वतंतर देश बनाएंगे तो अपना स्वतंतर देश बना लो हम आपको क्यों बचाएं तो जो प्रधान मंत्री था महराज हरी सिंग का बहुत होशया बहुत स्चतुर व्यक्ति था उसने का कि इस समय बहस करने का समय नहीं है बाद में हम तै कर लेंगे लेकिन ये पाकिस्तानियों से तो हमें बचाना है अपने राज्य को तो सरदार पटल ने का कि मैं मेरी सेना भेज सकता हूं और पाकिस्तानियों को हमारी सेना गाजर मूली की तरह से काट देगी लेकिन एक शर्त है तो शर्त क्या है शर्त ये है कि आप बिना किसी शर्त के भारत में मिलने का फैसला करो और एलान करो कि भारत में आपका पूरा राज्जी का विले होगा उसी कंडीशन पे भारत की सेना आपको बचाने के लिए आएगी क्योंकि तकनी की रूप से जब तक आप भारत देश से जुड़ते नहीं है तब तक भारत की सेना आपकी रक्षा क्यों करेगी क्योंकि भारत की सेना तो भारत की सीमाओं की रक्षा करने के लिए है और जम्मू काश्मीर क्योंकि भारत का अंग नहीं बन पा रहा है और आपने एलान कर दिया है कि इसको स्वतंत्र देश बनाना है तो हम आपकी रक्षा तो नहीं कर पाएंगे तो प्रधान मंत्री भागा भागा वापस गया महराजा हरी सिंग के पास और कहा कि सरदार पटेल ने तो ना कह दिया है सेना तो नहीं आएगी जब तक हम भारत में विले के दस्तावेजों पर हस्ताक्षर नहीं करते भारत के साथ विले के संदी पत्र पर हमस्ताक्षर नहीं करते तब तक भारत की सेना नहीं आएगी और हम तो अब मारे जाएंगे और उस समय पाकिस्तानी सेना श्री नगर के बिलकुल नजदीक में थी हमला करते हुए वो आगे बढ़ रहे थे कबाईली लोग पाकिस्तानी सेना में भरपूर मदद कर रहे थे तो महराजा हरी सिंग ने फिर दस्तावेज पर हस्ताक्षर किये भारत में जम्मू कश्मीर का विले हुआ और जम्मू कश्मीर भारत का अबिन अंग बना और सरदार पटेल के सामने जब ये दस्तावेज प्रस्तुत हो गए कि महराजा हरी सिंग ने स्विकार कर लिया है तो फिर सरदार पटेल ने आदेश किया कि अब भारत की सेना जम्मू काश्मीर कूच करेगी तो भारत की वायू सेना ने और थल सेना ने रात और रात 24 घंटे में जम्मू काश्मीर में जो अपरेशन चलाया वो दुनिया का सबसे अद्बुत अपरेशन था हजारों सैनिक उतार दिये जम्मू काश्मीर में और उन सैनिकों ने जो पराक्रम दिखाया वो भी दुनिया में अद्बुत था आप कल्पना कर सकते हैं श्री नगर तक पाकिस्तान की सेना पहुंच चुकी हो आप सोचो कहा तक आगई सेना वहां तक पाकिस्तान की सेना पहुंच चुकी हो तब भारत की सेना ने एंट्री की थी प्रवेश किया था और प्रवेश करते करते गाजर मूली की तरह से पाकिस्तानियों को काट दिया था और पाकिस्तानी फिर उल्टे पैर भागे वहां से और भागते भागते भारत की सेना ने जब उनका पीछा किया तो पाकिस्तानी सीमा तक भारत की सेना पहुँच गए और पाकिस्तानी सीमा का एक बड़ा हिस्सा भारत की सेना के कबजे में आ गया और भारत की सेना के कबजे में आ गया तब भारत के सैनिक इतने उत्साह से भरे हुए थे इतने जोस से भरे हुए थे कि भारत के प्रधान मंत्री को वो बार बार कह रहे थे कि आप कुछ करना मत बस थोड़ी महलत और दे दो लाहोर और कराची अब हमारे हाथ में आने वाला है ये ज़्यादा दूर नहीं है लेकिन उसी समय फिर हम से एक भूल हो गई और उस भूल की चर्चा मुझे करनी है वो भूल क्या हो गई भारत के प्रधान मंत्री ने भारत के ग्रह मंत्री को बिना पूछे अपनी तरफ से युद्विराम की गोश्रा कर दी युद्विराम का नियम है कि जब युद्विराम की गोश्रा की जाती है तो कैबिनेट की मीटिंग बुलानी पड़ती है और उस मीटिंग में बात रखनी पड़ती है और पूरी कैबिनेट उस पे सही माने और मंत्री मंडल का सबका हाँ हो जाए तब प्रदान मंत्री उसकी गोशना कर सकता है लेकिन प्रदान मंत्री महोदे ने ना तो कैबिनेट की मीटिंग बुलाई ना उनकी सहमती ली उन्होंने अपने मन से गोशना कर दी और वो घोशना भी उन्होंने ऐसे नहीं की लोगों के सामने रेडियो पे जाके कर दी दिल्ली का हॉल इंडिया रेडियो स्टेशन है वहां गए और जाकर घोशना कर दी और अपनी तरफ से दुनिया भर को ये कह दिया कि हम संयुक्त राष्ट संग की मध्यस्तता में इस जम्मू काश्मीर के मामले को हल करेंगे माने संयुक्त राष्ट महासंग आए और हमारे और पाकिस्तान के बीच में चौधरी बनकर बैटे और इसका फैसला वो ये करे कि जम्मू कश्मीर भारत में रहेगा कि पाकिस्तान में रहेगा जब पहले से ही जम्मू कश्मीर के महराजा ने ये बोल दिया था हस्ताक्षर कर दिये थे दस्तावेज उसके मौजूद है कि वो तो भारत में विले कर चुके हैं तो भारत के प्रधान मंतरी को ये कहने का कोई बात नहीं बनती कि भारत के और पाकिस्तान के बीच में जम्मू कश्मीर को हम एक डिस्प्यूटिड एरिया मानते हैं, विवादित छेत्र मानते हैं और इसका फैजला से उक्तुराश्र महासंग में होगा बस वहीं से ये एक छोटा सा बयान हमारे गले की फास बन गया और हड़ी बन गया अब पाकिस्तान बार बार इसी को कहता रहता है कि भारत ने तो बोला है जम्मू कश्मीर डिस्प्यूटिड एरिया है, विवादित छेत्र है और भारत ने तो बोला है कि इसका फैसला से उक्तुराश्र महासबा के दौरा होगा तो से उक्तुराश्र महासबा के लोग आएं, जम्मू कश्मीर में रहें भारत की सेना वहां से हटाई जाए, पाकिस्तान की सेना भी वहां ना रहे और जम्मू कश्मीर में एक जन्मत संग्रे कराया जाए और वो जन्मत संग्रे के आधार पर जो तै हो उससे तै किया जाए कि जम्मू कश्मीर भारत में रहेगा कि पाकिस्तान में रहेगा अब तकनी की बात जो मैं कहा रहा हूँ लेकिन सेयुक्त राष्ट महासवा के लिए जम्मू कश्मीर एक विवादित छेत्र है और विवादित छेत्र में चौधरियों को गुसने का दखल करने का अधिकार है तो जम्मू कश्मीर के मामले में सेयुक्त राष्ट को भी दखल करने का अधिकार है और वहीं से ये सारा म मामला खिचड़ी बन गया खटाई में पड़ गया अच्छा खासा पूरा जम्मू काश्मीर वहां के महराजाने दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करके भारत के साथ विले कराया लेकिन प्रधान मंतरी महोदे के एक छोटे से बयान ने सारे मामले को बिगाड़ दिया अब ये म कभी नहीं चाहता कि ये जम्मू कश्मीर का मामला सुलज जाए क्योंकि वो ये मानता है अमेरिका कि भविश में जम्मू कश्मीर कभी अमेरिका की मदद करने के लिए आएगा इसलिए इसको विवादित ही रहने दो क्योंकि विवादित छेतर में गुसने के लिए रास्ता खुल जाता है। अमेरिका को क्या इंट्रेस्ट है जम्मू काश्मीर में अमेरिका की ये रणनीती है कि भविश्य में कभी भी चीन के साथ युद्ध लड़ना पढ़ा तो जम्मू काश्मीर अमेरिका के सेनिकों के लिए शर्रृ इस्तली बन सकता है बविश में चीन के खिलाफ अमेरिका को हवाई हमला करना पड़ा तो अमेरिका से हवाई जा जाकर चीन पर हमला तो नहीं कर सकते क्योंकि इतना पेट्रोल उन में नहीं चल पाएगा कि अमेरिका से उड़ान बढ़ें और चीन पर आकर हमला करें अमेरिका के हवाई जहाजों को उड़कर पहले उतरना पड़ेगा भारत के किसी इलाके में जो चीन के नस्दीक है फिर दुबारा उसमें इनन भरा जाएगा तब जाकर वो हमला कर पाएंगे तो अमेरिका को दिखाई देता है जम्मू काश्मीर बहुत सुरक्षित है चीन की सीमा वहाँ से लगती है तो भविश्य में कभी चीन से युद लड़ना पड़ा अमेरिका को तो जम्मू काश्मीर अमेरिका के लिए एर बेस का काम करेगा और ये एयर बेस तभी तक काम करेगा जब तक जम्मू काश्मीर विवादित है इसलिए अमेरिका इस मामले को हल होने ही देना नहीं चाहता स्थे उक्तराश्ट महासावा में जब जब ये विशय आया जब जब ये बहस हुई अमेरिका ने वीटो लगा कर इसको फसाया और इसको हल नहीं होने दिया और आज तक ये हल नहीं हो पा रहा है और ये हल नहीं हो पा रहा है तो उसका अंतिम दुश परिनाम क्या हो रहा है और इतनी बार भारत की इस पार्टियों को लोगों ने वोट दे दिया है और इतनी बार वहां भारत के नेताओं की सरकारे बन चुकी है इस से बड़ा प्रमाल और सबूत क्या चाहिए कि जम्मू कश्मीर की जनता भारत में ही रहना चाहती है लेकिन जम्मो कश्मीर के कुछ नेता जो अमेरिका से पैसा पाते हैं जिनको पाकिस्तान से धना आता है वो अलग राग लापते रहते हैं और उन्होंने कुछ सन्गठन बना रखे हैं और उन सन्गठनों की मदद से गाहे बगाहे वो एक शिगूफा छोडते रहते है और उनका एक ही शिगूफा है प्लेवी साइट होना चाहिए जन्मत संग्रे होना चाहिए अब मैं बांता हूँ कि वोट की राजनीत से बड़ा जन्मत संग्रे और कौन सा होता है और आपने देखा है कि एक चुनी होई सरकार वहाँ पर है उसके पहले भी वोट हुए है और उसके पहले भी चुनी होई सरकार बन चुकी है तो सारी दुनिया को यह नहीं दिखाई देता कि वहाँ चुनी होई सरकारें बन रही है उनको तो वो जनमत संग्रे वाली बात प्लेभी साइट वाली बात दिखाई देती है जो गलती से पंडी जवारला नहरू के मूँ से निकल गई और हमारे लिए फास्क बन गई गले की हड़ी बन गई अब इसी को आधार लेके आतंकवाद चल गया है इसी को आधार लेकर आतंकवादी गत्विदी चल रही है और उन आतंकवादी गत्विदियों से एक इलाका है जो पूरी तरह से प्रभावित है और वो इतनी बुरी तरह से प्रभावित है कि वहां रहने वाले मूल निवासि को अपने घर छोड़कर द्वार छोड़कर संपत्ति छोड़कर भाग कर कहीं दूसरी जगह शरणार्थी के रूप में रहना पड़ा है ये भारत में ही हो रहा है दुनिया के शायद किसी दूसरे देश में इसका उधारन नहीं मिलेगा अपने ही देश के मालिक अपने ही देश के राजा अपनी ही संपत्ति और सब्विता के मालिक अपनी सब संपत्ति सब्विता संस्कृति को छोड़कर कहीं शरणार्थी की तरह से जीवन बिता रहे है मैं तो जम्मू में गया हूँ दिली में गया हूँ मैंने वो इलाका देखा है जहां जम्मू कश्मीर से निश्काशित पंडित जम्मू कश्मीर के पंडित बहुत दर्द भरी जिंदगी बिता रहे हैं उनकी पीडियां गुमनामी में खो रही है उनकी सब्विता उनकी संस्क आपको क्या करना है आपको क्या सीखना है मेरा आपसे विनम्र निवेदन है जो इस पूरी दुरगटना से हमें सीखना है वो ये कि कभी भी हम प्रमाद ना करें और ऐसी भाशा और ऐसी बोली का इस्तेमाल कभी ना कर दे कि बविश्य में हमारा एक छोटा सा वाक्य भारत स्वाबिमान के पूरे काम के लिए मुश्किल बन जाए इस पूरी दुरगटना से जो सीख लेने की जरूरत है और दूसरा उनमाद में आकर आवेश में आकर जोश में आकर होश को खोकर कुछ ऐसा ना कर बैठें जो भविश्य के भारत के लिए खत्रा बन जाए इस भूल से हमें यही जानना और सीखना है एक और भूल के बारे में आप से चर्चा करना चाहता हूँ जो थोड़े दिन बाद हुई पाकिस्तान को हमने हरा दिया जम्मू कश्मीर को आख़ाद करा लिया भारत का अंगवी बन गया उसके बाद फिर पाकिस्तान ने दुस्सा हस किया और आप जानते हैं 1965 में हमला किया 1965 के पाकिस्तानी हमले के पहले 1962 में चीन का भी हमला हुआ और चीन के हमले में हमसे एक बड़ी भारी भूल हुई भारत देश में चीन के राश्रपती आये थे चाऊएं लाई और उनकी भारत के प्रधान मंत्री से वारता हुई थी और वो भारत में आकर ये बात करके गए थे कि भारत और चीन तो भाई भाई है कभी भविश्य में इनके दुश्मन होने की कोई संभावना नहीं है अब चीन के राश्रपती की इस बात को भारत के प्रधान मंत्री ने ब्रहम वाक्य मान लिया और भारत के प्रधान मंत्री ने उससे ज़्यादा जोर से कहना शुरू कर दिया हिंदी चीनी भाई भाई हिंदी चीनी भाई भाई अब चीन एक आँख लगा के बैठा था भारत पर और वो भारत के उपर हमला करने की तैयारी कर रहा था और यहां आकर उनका राश्रुपती कह रहा था कि भारत और हम एक दूसरे के भाई भाई है चीन अपने देश में तैयारी कर रहा था भारत पर हमला करने की क्योंकि चीन को भारत का कुछ इलाका चाहिए और वो इलाके का नाम क्या है आप सबी जानते हैं हमारा जो लद्दाख है लद्दाख के साथ लगा हुआ एक बहुत बड़ा छेतर है जिसको अकसाई चिन कहा जाता है ये अकसाई चिन हजारों साल से लद्दाख का अंग रहा हजारों साल से जितने पुराने से पुराने दस्तावेजों को खोल कर देखो तो पता चलता है कि अकसाई चिन का जो छेतर है वो लद्दाख का अभिन अंग है और चीन की नजर उस अकसाई चिन पर लगी हुई थी भारत की आजादी के पहले चीन की सरकार ने अंग्रेजों की सरकार के साथ कुछ सांट कांट भी की थी और संदी भी की थी एक बार अंग्रेजों की सरकार ने अकसाई चिन का एरिया चीन को दे देने की गोशणा की थी बाद में अंग्रेजों का और चीनी लोगों का आपस में कुछ विवाद हो गया जगडा हो गया तो अंग्रेज अपनी बात से पलट गए थे तो ये जो अकसाई चिन है वो लद्दाक का छेत रहा हजारों वर्षों से चीन को वो चाहिए था अंग्रेजों से एक बार उन्होंने लेने की कोशिश की थी 1912 के आसपास और अंग्रेजों ने गोशना भी कर दी थी कि चीन के साथ अगर हम कोई संदी करें तो बदले में अकसाई चिन चीन को दिया जा सकता है बस एक ही शर्त है कि चीन तिबबत को एक स्वतंत्र देश की माननिता दे चीन ने वो नहीं किया तिबबत को स्वतंत्र देश की माननिता नहीं दी तो अंग्रेज पीछे अट गए और उन्होंने का अकसाई चिन भी हम चीन को नहीं दे सकते वहाँ से ये विवाद शुरू हुआ आजादी जैसे ही मिली तो चीन की नजर थी कि अकसाई चिन भारत से लेना है इसलिए चीन ने 1962 में भालत पर हमला कर दिया और उस हमले के पहले की परिस्थिती अपने देश में ये थी कि भारत के प्रदान मंत्री हर जगे भाशन करते थे और बोलते थे हिंदी चीनी भाई भाई हिंदी और चीन में तो कभी जगड़ा होगा नहीं युद्ध होगा नहीं तो इसलिए हत्यार बनाने की जरूरत नहीं, सेना को रखने की जरूरत नहीं, सेना की ताकत बढ़ाने की कोई जरूरत नहीं, तो भारत में हत्यार बनाने वाली जो फैक्टरियां थी, उनको बंद कराने का आदेश आया। क्यों? क्योंकि सेना के उपर ज्यादा खर्च करने की जरूरत नहीं है क्यों? क्योंकि सेना को ताकतवर बनाने की जरूरत नहीं है क्यों? क्योंकि कोई हमारा दुश्मन ही नहीं है जो सबसे बड़ा दुश्मन हो सकता है चीन वहाँ के राश्रुपती बोल कर चले गए कि हिंदी-चीनी भाई भाई तो अब तो क्या हमें प्रमान पत्र चाहिए अब तो चीन हमारा भाई हो गया अब हमको तो लड़ना नहीं है उत्पादन करना नहीं है सेना पर खर्च बढ़ाना नहीं है और सेना पर जो खर्चा होगा वो किसी और विकास के काम में खर्च करेंगे तो सरकार की ये नीती बन गई तो पूरी सेना ढिली पड़ गई सेना को हत्यारों की सप्लाई कम हो गई सेना के उपर खर्च होने वाला पैसा कम हो गया सेना के लोगों को मिलने वाली तन्खाएं कम हो गई इस तरह से सेना में काफी कुछ मानसिक रूप से असंतुलन शारिरिक रूप से असंतुलन आ गया और तैयारी में तो बहुत कमी आई चीन ने मौका देख लिया और ऐसा ही मौका देखकर उन्होंने हमला कर दिया और उस हमले में बड़ी फजियत होई चीन की तरफ से 1962 में जब हमला हुआ हमारे देश पर तो भारत की सेना बिलकुल तयार नहीं थी इस हमले के लिए सेना को सपने में भी बरोसा नहीं था कि चीन से हमला होगा क्योंकि भारत के प्रदान मंत्री को बरोसा नहीं था कि चीन हमला करेगा लेकिन वो हमला हो गया और हमला हुआ तो हमारी कोई तयारी नहीं थी आनन फानन में हमारे 1383 सेनिक शहीद हो गए थोड़े ही समय में और जब इतने सेनिकों की मरत शरीर आने लगे सीमा पर से तब भारत में खलवली मची और खलवली मची और फिर ये तैयारी शुरू होई कि चीन की सेना का जवाब देना चाहिए और इस हमले का प्रतिकार करना चाहिए तब तक चीन हमारे 72,000 वर्ग मील जमीन पर कबजा कर चुका था और 72,000 वर्ग मील जमीन जब चीन के कबजे में आई तो चीन के राश्रपती ने एक दिन अपनी तरफ से गोशणा कर दी कि अब हम युद्विराम करते हैं और इस तरह से युद्विराम खुद्विराम खुद्विराम भी कर दिया क्योंकि जो अलाका लेना था वो ले लिया उन्होंने और वही 72,000 वर्ग मील हमारी जमीन आज तक चीन के कबजे में है और परमपुजनी स्वामी जी ने जो दर्द आपके सामने कहा कि हमारे देश का कैला स्मान सरोवर भी चीन के कबजे में ये 1962 की लडाई में हमसे च्छिना या 1962 के युद्व में एक तरह से हमारी पराजे हुई और उस पराजे में ये इलाका हमारे हाथ से चला गया और आज तक ये हमारे हाथ में वापस नहीं आया दुख और दुर्भा की ये है कि भारत की संसद ने कई बार अपने प्रस्ताव पारित किये और ये कहा कि भारत का जो इलाका विदेशियों के कबजे में है उसको वापस भारत में लाना है संसद में कई बार प्रस्ताव पास हो चुका है लेकिन उस प्रस्ताव पर अमल आज तक नहीं हो पाया और आज़ादी के 63 वर्षों में भी वो इलाका वापस नहीं आ पाया वो गया सो अपने हाथ से निकली गया और उसके बाद चीन ने एक नया शिगूफा खड़ा कर दिया कि अकसाई चिन का कुछ हेरिया तो उसने हमसे चीनी लिया जिसमें केलाश मांसरोवर जैसा छेतर चला गया हमारे देश का जो अरुनाचल प्रदेश है जिसको कभी एक जमाने में अंग्रेजों की भाशा में नेफा कहा जाता था नौर्थ इस्ट का जो इलाका है उत्री पूर्व का जो इलाका है अरुनाचल अब चीन कहता है कि ये भी हमारा और अरुनाचल प्रदेश में एक खेतर है जिसको तवांग कहते हैं चीन पता नहीं कहां से जूटे सच्चे दस्तावेज प्रस्तुत करता है दुनिया के सामने और कहता है कि ये तवांग तो हमारा है ये कभी तिब्बत का अंग रहा है और तिब्बत इस समय चीन के कबजे में है इसलिए तवांग चीन का होना चाहिए और इसलिए अरुनाचल प्रदेश में जब भी भारत के प्रधान मंत्री जाएं या भारत के राश्रपती जाएं तो चीन के राश्रपती की तरफ से एक बयान आ जाता है कि ये हमारा छेत्र है भारत के प्रधान मंत्री वहां क्यों जा रहें ये हमारा छेत्र है भारत के राश्ट्रपती क्यों जा रहे है और अरुनाचल प्रदेश और उस तवांग के छेत्र में विकास के काम के लिए अगर कोई अंतराश्ट्र ये संस्था मदद दे तो चीन उसमें अरंगे लगा देता है रोड़े अटका देता है और कहता है कि ये संस्था आप भारत को मदद नहीं मुझे बात करो अरुनाचल प्रदेश में क्या होगा भारत नहीं तै करेगा कि अरुनाचल प्रदेश में क्या होगा तो हमारी सरकार के लिए फजियत ये हो गई है कि जो गया इलाका उसकी बात तो सरकार ने करना ही बंद कर दिया अब च चीन के सामने ओफिंसिब नहीं हो पाती हमारी सरका कितना चालाग देश है चीन जो इलाका लेना था वो ले लिया युद्ध करके और भारत की सेना की पराजे हो गई और हमारे देश की सेना की तैयारी नहीं थी इसलिए पराजे हो गई अगर तैयारी होती तो शायद नहीं हो तो अक्सर आपको ये खबर आती होगी कि चीन ने अरुनाचल प्रदेश पर अपना दावा किया चीन ने तवांग पर अपना दावा पेश किया चीन ने अपने नक्षे में अरुनाचल प्रदेश को दिखा रखा है छीन ने अपने नक्षे में तवांग को दिखा रखा है जबकि यह दोनों छेतर भारत के हैं और भारत के कबजे में है तो वहाँ एक छोटी सी गलती होई हमसे कि सेना की तैयारी नहीं हो पाई और सेना की तैयारी इसलिए नहीं हो पाई कि छीन हमारा भाई है हमको पता नहीं कि दुनिया में जो देश होते हैं न उनके संबंद एक जैसे और इस्तिर कभी नहीं होते हर देश के संबंद उस देश की राजनेतिक परिस्तिती के हिसाब से घटते बढ़ते हैं या बदलते रहते हैं कोई देश आज हमारा भाई है कल को दुश्मन हो सकता है कोई देश हमको ये कहेगा कि हम तो आपके सबसे सचे मित्र है कल को पता चला कि वही सबसे ज़्यादा विश धर है और हमको काट खाएगा और पूरा विश और जहर हमारे देश में गोल देगा इसलिए हमेशा सेना की चौकसी और तैयारी रहनी चाहिए थी लेकिन वहां गलती हो गई और हम हमारा 72,000 वर्गमी इलाका गमा बैठे जो आज तक नहीं आया और दुख और दर्द ये है कि भारत के किसी नागरिक को केलाश मानसरोवर की परिक्रमा करने के लिए जाना पड़े तो चीन की सरकार से वीजा लेना पड़ता है और उनकी अनुमती के बिना हम हमारे केलाश मानसरोवर में पैर भी नहीं रख सकते इतनी गुलामी की इस्तिती हमारी है केलाश मानसरोवर के बारे हजारों यात्री हर साल कैलाश मांसरोबर जाते हैं और वो वहां बहुत सारा पैसा खर्च करके आते हैं लेकिन वो सारा पैसा चीन की अर्थ विवस्था को मजबूत करने में जाता है उसका एक अंच भी भारत की मजबूती के काम में नहीं आता उस पैसे का ऐसी स्थिती हमारे देश की बन गई तो फिर से एक छोटी सी भूल हुई और इतनी बड़ी सजा हमने पाई कि हजारों वर्गमी हमारा इलाका चला गया हमारा पवित तरतीर थिस्थान चला गया और हमारे देश के लोगों का मनोबल तूटा और सेना का मनोबल तूटा वो अलग और आप जानते हैं कि इस चीन के युद्ध की 1962 की जो हमारी पराजे हुई इस पराजे ने ही श्री जवारलाल नहरू जी की जान लिए उनके नज़दी की लोग बताते हैं कि हादसा इतना गहरा लगा उनके दिल पर कि चीन ने धोका कर दिया जिस देश पर उन्होंने सबसे ज़्यादा भरोसा किया उसने धोका कर दिया तो वो बरदाश्त नहीं कर पाए और 27 मई 1964 को वो स्वर्गवासी हो गए इस देश को और दुनिया को छोड़ कर चले गए उसके बाद भारत की कमान श्री लाल भादूर शास्त्री जी के हाथ में आई और उन्होंने बहुत बड़ा पराक्रम दिखाया इस देश में प्रदान मंत्री बनते ही उन्होंने दो बातें कहीं पूरे देश को एक तो कहा कि सेना को ताकतवर बनाना है चाहे इसके लिए कितने भी संसादन जुटाने पड़े चाहे इसके लिए कहीं से भी मदद लानी पड़े और चाहे इसके लिए देश को एक समय भोजन छोड़ना पड़े लेकिन सेना की ताकत को बढ़ाना है और संसादनों को जुटाना है क्योंकि सेना की ताकत अगर कमजोर हुई तो देश के उपर फिर कोई विदेशी हमला होगा और फिर हजारों वर्गमील जमीन हमारे हाथ से जाएगी तो श्री लाल बहादुर शास्त्री जी ने नीती को उलट दिया शास्त्री जी के पहले की सरकार की नीती थी सेना पर खर्चा नहीं करना युद्द के सामान का उत्पादन नहीं करना हतियार नहीं बनाने अब शास्त्री जी ने उलट दिया कि सेना के उपर ही सबसे ज़्यादा खर्चा करना है और युद्द के हतियारों के उपर खर्चा बढ़ाना है और जो कारखाने बंद कराए गए हैं उनको फिर से उत्पादन में लगाना है तो पूरे बजट का लगबग 25 प्रतिशत हिस्सा उन्होंने सेना के लिए आवंटित किया भारत के इतिहास में वो पहले और आखरी प्रधान मंतरी है जिन्होंने बजट का 25 प्रतिशत हिस्सा सेना के लिए आवंटित किया और सेना को खुली छूट दी कि आप तयारी करिए और ऐसी तयारी करिए कि कल युद्ध लड़ना है दुश्मन कभी भी फिर आ सकता है पलटवार कर सकता है तो सेना में चाक चोबंदी शुरू है सेना में हतियार बनना शुरू है ताकत बढ़ी और शास्त्री जी ने ये जो नारा लगाया था न वो खाली नारा नहीं था जय जवान जवानों की जय होनी ही चाहिए इसके लिए उन्होंने करके दिखा दिया ताकत बढ़ी सेना में सब काम फिर अच्छे से शुरू हो गए और सेना की ताकत बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ गई कि 1965 में फिर पाकिस्तान का हमला हुआ आप सभी जानते हैं और पाकिस्तान इस गलत फहमी में था कि भारत की सरकार की नीती ऐसी है कि सेना की मदद कम करो पैसे कम खर्च करो तो पाकिस्तान इस गलत फहमी में था कि इस समय भारत पर हमला करेंगे तो जम्मू कश्मीर को ले लेंगे हम क्योंकि भारत की सेना कम जोर है क्योंकि चीन से पराजित हो चुकी है क्योंकि चीन से हार चुकी है तो पाकिस्तान में 1965 में माने चीन युद्ध खतम होने के लगबग दो ढ़ाई वर्षों में पाकिस्तान का हमला फिर हो गया लेकिन पाकिस्तान को ये नहीं मालूम था कि भारत का प्रधान मंतरी बदल चुका है भारत की नीतियां बदल चुकी है भारत की सेना बदल चुकी है सेना की तैयारी बहुत हो चुकी है हतियार उनके पास बहुत आ गए है गोला बारूद भरपूर है उनके पास तो जब पाकिस्तान का हमला हुआ ना 1965 में तो बहुत बुरी पराजे हुई पाकिस्तान की बुरी तरह से मारा भारत की सेना ने पाकिस्तान को और आप हैरान हो जाएंगे हमला शुरू होने के बारे दिन के अंदर पाकिस्तानी सेना के पसीने छूट गए थे पाकिस्तानी सेना के जो सेना नायक है न उन्होंने अपनी आत्म कता में लिखा है कि 1965 के युद्ध में तो हम ऐसे बुरे फसे हमको कलपना नहीं थी कि भारत की सेना इतनी ताकत से जवाब देगी हम तो इस कलपना में थे कि अभी जाके दिल्ली पे कब जा कर लेंगे हम तो एक पाकिस्तानी सेना नायक ने मजाक में कह दिया था कि सवेरे की चाहे लाहूर में पिये अब शाम का खाना में दिल्ली में खाऊंगा तो इस कलपना से आये थे वो तो हमला करने के लिए लेकिन भारत की सेना की तैयारी इतनी जबर्जस थी कि नात खटे हो गए और बारे दिन में पाकिस्तानी सेना का असी प्रतिशत गोला बारूद खर्च हो गया बारे दिन में इतनी भैंकर लड़ाई हुई इतनी भैंकर मारा मारी हुई परिणाम क्या हुआ? धीरे धीरे पाकिस्तान को लगा कि अब पीछे हटना ही पड़ेगा और भारत की सेना ने जब मारना शुरू किया था ना पाकिस्तानी सेना को तो लाहुर तक इलाका कब्जे में ले लिया फिर लाहुर तक भारत की सेना पहुँच गई 1965 में अब पाकिस्तान का डर बढ़ गया कि ये लाहुर गया हाथ से फिर कराची गया फिर इसलावाबाद गया फिर हैदराबाद गया अब बचेगा क्या? तो पाकिस्तान भाग कर अमरीका के पास पहुँचा और अमरीका के राश्टुपती को गोहार लगाई और उनसे कहा कि मुझे बचाओ, हमें बचाओ अब भारत तो कबजा कर लेगा पूरा उनकी सेना लाहुर तक पहुँच गई है तब अमरीका ने भारत के प्रधान मंतरी को कहा तो भारत के प्रधान मंतरी ने कहा कि मैं कुछ नहीं कर सकता हमला मैंने नहीं किया था हमला पाकिस्तान ने किया था अब मुझे उसका पूरी ताकत से जवाब देने का अधिकार है इसलिए मैं मेरी सेना को पीछे नहीं बुला सकता तो अमरीका परेशान हो गया और अमरीका श्री लाल बहादुर शास्त्री जी को जानता था कि ये व्यक्ति दबाव में नहीं आने वाला है क्यों? एक घटना उसके पहले घटित हो चुकी थी शास्त्री जी जब प्रधान मंत्री बने न तो अमरीका से लाल रंग का गयों आता था इस देश में एक योजना चलती थी आप में से कई बुजर्ग लोगों को मालूम होगा आपने तो देखा भी होगा शायद खाया भी होगा वो गयों लाल रंग का गयों आता था P.L.480 नाम की एक योजना चलती थी P का मतलब होता है Public L का माने होता है Law और 480 अमेरिका के कानून के तहेत एक व्यवस्था है PL 480 Public Law 480 उसके तहेत अमेरिका दूसरे देशों की मदद करता है तो भारत की मदद करता था लाल रंका गेहूं आता था जिस गेहूं को अमेरिका में जानवर नहीं खाते थे वो भारत को खिलाया जाता था कारण क्या था भारत में उस समय गेहूं का उत्पादन थोड़ा कम था जितनी हमारी जरूरत थी उतना गेहूं पैदा नहीं होता था तो वो गेहूं हमें लेना परता था और उसकी शर्ते बहुत अपमान जनक थी तो शास्त्री जी ने प्रधान मंत्री बनने के बाद एक बड़ा फैसला किया था कि ये अमेरिका का लाल ग्याहूं हमें खाना मनजूर नहीं है तो शास्त्री जी के जो सेक्रेटरी हुआ करते थे उन्होंने कहा कि अगर आप अमेरिका का लाल ग्याहूं नहीं खा सकते तो भूके मरने के लिए तैयार रहे तो शास्त्री जी ने कहा कि सम्मान के साथ भूके मरना मनजूर है लेकिन अपमान के साथ बिदैशी रोटी खाना मनजूर नहीं तो सेक्रेटरी हैरान हो गया और शास्त्री जी ने कहा कि तुम इसकी चिंता मत करो तुम तुम्हारा काम करो मैं मेरा काम करता हूँ और उन्हें भारत के लोगों को एक दिन अपील की तुम बार का दिन था दिली के बहुत बड़े मैदान में सभा बुलाई लाखों लोग इकटे हुए और शास्त्री जी ने लोगों से कहा कि देश में गयों की बहुत कमी है अपमान जनक शर्तों पर अमेरिका से गयों आ रहा लोगों ने हाथ उठा के का भूके रहेंगे और भारत के लोगों ने सोमवार का दिन वरत रखना शुरू कर दिया था और संपो भारत में शास्त्री जी के कहने पर लोगों ने भूका रहना शुरू कर दिया हमारे देश में करोड़ों माताएं हैं जो आज भी सोमवार को मैं कई बार उनको पूछता हूँ, ये सुभमार को वरत्कियों रखती है, शंकर जी को प्रसंद करने के लिए, तो गटी ने शास्त्री जी को बचन दिया था, तो मैं गहता हूँ माता, अब शास्त्री जी का बचन तो उनके साथ चला गया, वो तो उनके बचन इसलिए लिया को खिलाए हमारे देश में दो करोड़ टन गेहूं तो चुए खा जाते हैं अर साल तो अब गेहूं की कोई कमी नहीं है लेकिन माता जी ठस से मस नहीं होती वो कहते हैं नहीं नहीं सोमभार को तो व्रती रखना है क्योंकि शास्त्री जी को वचन दे दिया भारत के लोग कितन से दो बाते हुई एक तो गेहूं की खपत कम हुई अमेरिका से गेहूं आना बंद हुआ तो कोई क्राइसिस नहीं खड़ी हुई और फिर देश में गेहूं उत्पादन की योजना बनी और उसने गेहूं उत्पादन बढ़ा दिया तो शास्त्री जी ऐसे व्यक्ती थे तो लगाओ था उनको पकड़ा और का कि शास्त्री जी को रोको नहीं तो पाकिस्तान तो गया और पाकिस्तान गया तो अमेरिका की भविश्य की सारी योजनाए गई और भारत की सेना चुकि लाहर तक पहुच गई है इसलिए अब जादा देर नहीं है तब शास्त्री जी के ऊ और ताश्गंद के समझोते में जो तैह हुआ वो ये, कि भारत की सेना ने जितना इलाका जीत लिया है, वो पाकिस्तान को वापस कर दिया जाए. और बदले में पाकिस्तान भारत के उपर कभी भी भविश्य में हमला नहीं करेगा, ऐसा वाइदा करता है. तो पाकिस्तान ने लिखित रूप में ये कहा, और उसके दस्तावेज मौजूद है, कि हम भारत की तरफ कभी भी हमला नहीं करेंगे, आँख उठा कर नहीं देखेंगे, बस इस बार हमें माफ कर दिया जाए, और जो इलाका भारत की सेना के कब्जे में है, वो हमें वापस कर दिया जाए, शास्त्री जी ने भारत की पुरा नहीं परंपरा का नुसरन करते हुए उदारता दिखाई, और जीता हुआ इलाका जो सेना के कब्जे में था, वो पाकिस्तान को वापस कर दिया, लाहर तक गई हुई सेना वापस आ गई, और उस सेना ने सब कुछ पाकिस्तान को दे दिया, उसके बाद हम शान्त हो गए, शास्त्री जी के साथ एक दुरगटना हो गई, कि इस समझोते को करने के लिए जब वो ताशकन गए थे, तो आठ दिन तक लगातार पाकिस्तान के प्रदान मंत्री और उनकी मंत्री मंडल के वरिष्ट लोगों के साथ, जो वारता चली, नौवे दिन वारता पूरी हो गई थी, और वो दिन था देस जन्वरी का, रात को शास्त्री जी आराम से सोए, लेकिन रात को जब वो सोए तो अगले दिन सुबह नहीं उठे, क्या हुआ? वो रात को सोते थे तो दूद पीते थे, ये उनका नियम था, और वो दूद उनका नौकर उनको बना के देता था, तो शास्त्री जी के साथ उनका रसोया गया था, इस काम के लिए, लेकिन उस रसोया का ताशकंद में अपरण कर लिया गया, और अपरण करके एक नकली रसोया को शास्त्री जी के यहां बेज दिया गया, और उस नकली रसोया ने शास्त्री जी के दूद में जहर मिला दिया, और वो जहर मिला दूद पीकर उनकी मृत्यू हो गई जब उनका मत शरीर वापस आया इस लेश में तो पूरा नीला और काला पड़ा हुआ था और दुख और दुर्भागी की बात ये है कि भारत की सरकार ने शास्त्री जी की मृत्यू के बारे में सारी दुनिया को जो कारण बताया और शायद आपने भी वो सुना होगा वो ये कि शास्त्री जी की हिर्दय गती रुकने से मृत्यू हो गई हर्ट अटेक बताया गया पूरे देश को मीडिया में, अक्वार में, टेलिवीजन पे, रेडियो में खबर चली और बार बार एक ही खबर दिखाई गई कि शास्त्री जी की हिर्दय गती रुकने से मृत्यू होई जब कारण पूछे गए सरकार के लोगों से कि शास्त्री जी की हिर्दय गती कैसे रुक सकती है क्योंकि उनका ना ब्लड प्रशर हाई था ना उनका कॉलेस्टरॉल हाई था ना उनका ट्राइगलिस्राइड हाई था वो एकडम स्वस्त थे तंदरुस थे जब गए थे तो सब कुछ सामान ने था क्योंकि आप तो जानते है प्रदान मंत्री का हर दिन चेक अप होता है तो शास्त्री जी के जो डॉक्टरों ने चेक अप करके दिया था उसमें तो सब कुछ नॉर्मल था ना बीपी बढ़ाए ना ट्राइगलिस्राइड ना कॉलेस्टरॉल फिर उनकी हिर्देगती कैसे रुक सकती है तो हमारे देश के कुछ नेताओं ने ऐसा मुर्खता का जवाब दिया इतना खराब जवाब दिया उन्होंने कहा कि शास्त्री जी की मृत्ति इसलिए हो गई कि उनको बहुत ज़्यादा खुशी हो गई तो बहुत ज़्यादा खुशी किस बात की हो गई कि पाकिस्तान को उन्होंने सरेंडर करा दिया और पाकिस्तान के ऊपर भारतिय सेना ने विजे पाली तो इतनी खुशी हुई शास्त्री जी को कि उनकी हिर्देगती रुक गई ऐसा मुर्खता पूर्ण बेकार का जबाब पूरे देश को दिया गया फिर शास्त्री जी का जब मुर्थ शरीर आया तो कई लोगों ने यह मान की कि अगर इनकी हिर्देगती रुकी है तो इसकी सच्चा ही तो पता चल सकती है इनकी मुर्थ शरीर का पोस्ट माटम कराया जाए लेकिन भारत सरकार ने वो नहीं होने दिया और भारत सरकार ने Shastri जी के मुर्थ शरीर का पोस्ट मार्टम नहीं होने दिया जैसे हैं उनका मुर्थ शरीर आया जल्दी जल्दी करके उसका अंतिम संसकार कर दिया गया और वो अंतिम्संसकार के बाद बात वहीं दब गई और उसके बाद कुछ कमीशन बेठे इंक्वाइरी हुई उसमें से ये बात निकली लेकिन रास्ते में वहीं बटक गई और आज तक सारा देश इसी अंदकार में है कि शास्त्री जी को हिर्दे गती से मृत्ती हुई जबकि उनको जहर दिया गया था तो भारत में इस तरह की बूले होती रही हमारी सेना जीतती रही और जीते हुए इलाके को देती रही दुश्मनों के हाथ में दुश्मनों के ऊपर विजय करते रहे और उनको माफ करते रहे वो पराजित हुए दुश्मन फिर भी हम उनको माफ करते रहे और वही दुश्मन हमारे लिए नाग बनके डस्ते रहे वो इस्तिती आज हमारे देश में है पाकिस्तान के द्वारा जो हो रहा है तो हमारे देश में आज़ादी के पिछले 63 वर्षों में ऐसी राजने तिक भूले हुई है एक राजने तिक भूल और हुई है 1971 में जब बन्गला देश बना और पाकिस्तान का हमला हुआ उस युद्ध में भी हमने पाकिस्तान को मूँ की खिलाई उनको धूल चटाई उनको पराजित किया और उस युद्ध में तो आपको एहरानी होगी 1971 के युद्ध में जब पाकिस्तान का हमला भारत पर हुआ और भारत में इतना करारा जबाब दिया 3 दिसम्बर 1971 को युद्ध किया था पाकिस्तान ने शुरू 16 दिसम्बर 1971 तक पूरा पाकिस्तान पराजित हो चुका था और पाकिस्तान की सेना के 97,000 सेनिकों ने भारत की सेना के सामने आत्म समर्पा कर दिया था वो पूरी सेना पाकिस्तान की लगबग आदी सेना थी तो पाकिस्तान की आदी सेना भारत के कबजे में आ गई और फिर पाकिस्तान अमेरिका के पास गया और फिर अमेरिका से उसने गुजारिश की कि भारत से बचाओ, फिर अमेरिका का दबाओ भारत सरकार पे आया, और उस दबाओ में हमने पाकिस्तान के 97,000 सेनिकों को छोड़ दिया, अगर ये भूल हमने नहीं की होती, तो पाकिस्तान का ये आतंकवाद जो इतना बढ़ा, य काश्मीर और भारत के सभी इलाकों में, ये नुकसान कभी नहीं होता, अगर 1971 में पाकिस्तानी सेना के 97,000 सेनिकों को हमेशा के लिए हमने खतम कर दिया होता, वो हमारे कभ्ये में थे, हम चाहते हैं वो उनके साथ करते, लेकिन दुख है कि उन 97,000 पाकिस्तानी सेनिकों को भारत की जेलों में रखा गया, पांच महिने तक उनको बिरियानी खिलाई गयी, अच्छा अच्छा खाना खिलाया गया, और उसके बाद उनको छोड़ दिया गया, बाहिजद बरी किया गया, किसके लिए एक शिमला समझोते के लिए, और शिमला समझोता वैसा ही कुछ था जैसे ताशकन समझोता था, फिर हमने छोड़ा पाकिस्तान को पराजित करके, और फिर पाकिस्तान ने वही किया हमारे साथ, तो पिछले आजदी के 63 वर्षों में, और आखरी कोशिश पाकिस्तान ने जो की थी वो आप सभी जानते है, कारगिल युद्द के रूप में हमा हमारे लिए बहुत भारी पड़ गई हैं, और बहुत गंबीर हो गई हैं, और पिछले 63 वर्षों में, हमसे कुछ आर्थिक भूलें भी हुई हैं, और वह आर्थिक भूलें जो हुई, उनमें सबसे बड़ी भूल जो हुई, वह 1966 में हुई, जब भारत के प्रधान मंत्री दुनिया के दबाव में आकर और खासकर अमेरिका के दबाव में आकर भारत के रुपय का अवमुलियन किया, भारत का रुपया 1966 के पहले तक अमेरिका के डॉलर के लगबग बरावर था, आपको हैरानी हो गई है जानकर, 28 अक्टूबर 1949 तक भारत का एक रुपया, अमेरिक का एक डॉलर के बरावर था 28 अक्टूबर 1949 तक भारत का एक रुपिया ब्रिटेन के एक वुमुलियन किया और 1966 में 3 जून को रुपय का एक साथ 57 प्रतिशत अवुमुलियन कर दिया गया 57 परसेंट डिवैलिवेशन हो गया रुपय का परिनाम क्या हुआ डॉलर 57 प्रतिशत महंगा हो गया रुपया 57 प्रतिशत सस्ता हो गया और उसके बाद एक सिलसला चला कि रुपय की कीमत गिरती ही गई गिरती ही गई गिरती ही गई गिरती ही गई और मुझे आपसे ये बात कहतो है बहुत दख्या तकलीफ है कि हमने जब रुपय की मुल्य का आकलन किया था जब सबसे पहले भारत आजाद हुआ था लगबग एक रुपया एक डॉलर थोड़े दिन में चार रुपया एक डॉलर फिर साड़े साथ रुपय एक डॉलर फिर बारे रुपय एक डॉलर फिर एक दिन अचानक से 21 रुपय एक डॉलर फिर एक दिन पता चला 32 रुपए एक डॉलर फिर 32 रुपए एक डॉलर फिर 42 रुपए फिर 46 रुपए और अब 48 रुपए एक डॉलर और एक दिन तो 50 रुपए डॉलर तक पहुँच चुका है इतने रुपए की कीमत गिर चुकी है माने आजादी के पिछले 63 वर्षों में हमारी अपनी गलती से, हमारी अपनी भूल से रुपए का कितना अवमुलियन हुआ है अगर एक रुपया एक डॉलर को ध्यान में रखें और अब पचास रुपए एक डॉलर है तो रुपए का अवमुलियन लगबग 50 गुना हो चुका है और ये रुपए के अवमुलियन के 50 गुने होने का मतलब रुपए की कीमत 5000 प्रतिशत कम हो चुकी है और ये कीमत कम होने का मतलब हमारे उपर विदेशों का करजा 50 गुना बढ़ चुका है अगर हमने 1947 में एक डॉलर का करज लिया हो अब 2010 में उसको वापस करना हो तो जब हमने करज लिया था तो एक रुपया था एक डॉलर अब करज वापस देना है तो जो एक रुपय का करज था अब वो पचास रुपय में वापस होगा तो कर्ज पचास गुना बढ़ा लिया कर्ज का ब्याज पचास गुना बढ़ गया और विदेशी कंपणियों को जो मुनाफ़ यहां से हो रहा है वो पचास गुना बढ़ गया क्योंकि । डॉलर पचास गुना ताकतवर हो गया ये बहुत बड़ी आर्थिक भूल हमने की 1966 में और इस भूल को लगातार होने दिया और होते होते आज रुपया इतना कमजोर हो गया दुनिया का कोई देश अपनी करेंसी की ताकत को कम नहीं होने देता लेकिन भारत ने अपने रुपय की ताकत को इतना कम होने दिया ये आर्थिक भूल हमसे बहुत बड़ी हुई और इसी तरह की एक आर्थिक भूल पिछले 63 वर्षों में हमसे हुई 1991 में जो कल में आपसे कह रहा था वो ये कि विदेशी कमपनियों के लिए सारे दरवाजे हमने खोल दिये जिस विदेशी कमपनी को भारत से भगाया था 1942 में जिस विदेशी कमपनी के लिए हमने नारा लगाया था बारत छोड़ो आज उन विदेशी कमपनियों को हम दरवजा खोल के वापस बुला रहे हैं और कह रहे हैं वापस आओ और भारत को लूट कर चले जाओ तो जो कमपनी गई थी वो फिर वापस आ गई और अकेली नहीं आई है अब हजारों कमपनी आई है पहले एक कमपनी को भगाते रहे थाई सो साल तक अब पाँच थार कमपनी आ गई उनके लिए उदारी करण की नीती वैश्वी करण की नीती और इन कमपनियों ने अंधा दूंद लूटना शुरू किया है इस देश को और लाखों करोडों रुपई की संपत्ती ले जा रहे है ये बात मैं पहले ही कह चुका हूँ यहां सिर्फ संकेत मैं कह रहा हूँ तो आज़ादी के पिछले 63 वर्षों में कई राजने तिक भूले हुई है और कई आर्थिक भूले हम से हुई है और उनका दुश्परिनाम पूरा देश बुगत रहा है आज़ादी के बाद में एक और भूल हुई है जो बड़ी राजने तिक भूल है जिसका संकेत परंपुजनी स्वामी जी कर चुके हैं आज़ादी मिली 15 अगस्त 1947 को तो हमने हमारा संविधान बनाना शुरू किया और भारत का संविधान बनके तयार हुआ 26 जनवरी 1950 को इसके लिए एक संविधान सभा का निर्माण किया गया उस संविधान सभा में 296 सदस्य थे जिनोंने 11 महिने और 18 दिन काम करके संविधान तयार किया लेकिन 11 महीने ऐठारे दिन में काम कुल 1600 घंटे हुआ और उसमें समविदान तयार हो गया भारत का समविदान दुनिया का सबसे बड़ा समविदान है इतना बड़ा लिखित समविदान दुनिया के किसी देश के पास नहीं है जो भारत के पास है 395 तो अनुक्षेद हैं जिसको हम आर्टिकल्स कहते और इतना मोटा सा पूरा पुस्तक है शास्त्र जैसा आप कभी भी खरीद के देख सकते दुनिया के किसी देश में इतना बड़ा सम्विदान नहीं हमने बनाया तो बहुत बार मेरे मन में ये आता था सम्विधान में हमने कुछ खास नहीं बनाया अंग्रेजों ने एक कानून बनाकर हमारे देश में छोड़ा हुआ था उसी को हमने भारत का सम्विधान बना लिया अंग्रेजों का एक कानून था इस देश में 1935 में उसका नाम था Government of India Act Government of India Act में जो कुछ लिखा था वहीं सबकुछ भारत के सम्विधान में है कुछ बदला नहीं और Government of India Act अंग्रेजों ने बनाया था भारत पर राज्य करने के लिए भारत को गुलाम बनाने के लिए और भारत पर सामरज इस्थापित करने के लिए उसी को पूरा का पूरा सम्विधान के रूप में हमने सुईकार कर लिया तो सम्विधान सभा में जो बड़े-बड़े नेता शामिल हुए थे ना उनके बयान अगर आप पढ़ेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे हमारे देश की सम्विधान सभा की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके चेर्मेन थे डॉक्टर भीमरा वंबेटकर उन्होंने उन्नी सो तेपन में ये कहा राज्य सभा में बोलते हुए कि अगर मुझे कोई अनुमती दे दे तो मैं सबसे पहला व्यक्ति होँगा जो इस सम्विधान को जला दूँगा पत्रकारों ने उन से पूछा कि आप इस सम्विधान के निर्माता है और आप ही इसको जलाने की बात कर रहे है तो ड्र भीमरा वंबेटकर ने कहा था कि इस सम्विधान से भारत के किसी नागरिक का बला नहीं होने वाला क्यों कि जल्दी जल्दी में बनाया गया ये सम्विधान है और उन्होंने बहुत बेबसी से ये कहा था कि मेरे पास कोई चारा नहीं था इतने कम समय में सम्विधान बनाना था और अंग्रेजों की तरफ से हमको ये Government of India Rule या Government of India Act का ड्राफ दिया गया था हाधार उसको बना कर और दुनिया के दूसरे देशों के सम्विधानों में से कुछ चीज़े निकाल कर ये भारत का सम्विधान तयार हो गया ये भारत के लोगों द्वारा तयार नहीं किया गया एक तरह से अंग्रेजों के बनाए गए कानून पर आधारित है तो परिणाम क्या हुआ वो सम्विधान बनने के और लागू होने के पिछले साथ सालों में ही 94 से ज़्यादा उसमें संशोधन हो गए माने सम्विधान अब ओरीजनल रहा कहा साथ साल में 94 संशोधन 60 years और 94 amendments इसका माने हर साल में लगवग 12 से 2 संशोधन उसमें हुए इसका माने इतने संशोधन किसी सम्विधान में तभी हो सकते है जब उसमें कोई बहुत बड़ी खराबी हो या कमी हो या कोई बड़ी बुराई हो वरना इतने संशोधन होने का कोई कारण नहीं है सम्विधान समा में सच्चिदारन सिना थे पंडि जवारलाल नहरू थे सरदार बल्लब भाई पटेल थे सरोजनी नाइडू थी राजकुमारी अमरत कौर थी ऐसे भारत के बड़े बड़े दिगज नेता थे इनके बयानों को अगर आप पढ़ेंगे तो हिरान हो जाएंगे ये सब के सब ये कह रहे हैं अपने बयानों में कि भारत के शहीदों ने करांतिवीरों ने जिस कल्पना से देश की आजादी की लड़ाई लड़ी है उस कल्पना को ये सम्विधान कहीं भी पूरा नहीं करता और शहीदों के सपने इस सम्विधान से पूरे नहीं हो पाएंगे ये पक्का है और उनके बयान आज हमारे सामने है 63 सालों में हमें दिखाई दे रहा है कि ये सम्विधान ना देश का बला कर पा रहा है ना समाज का बला कर पा रहा है ये एक बड़ी भारी हमसे बोल हो गई अच्छा होता हम छोटा सम्विधान बनाते लेकिन मौलिक होता अपना होता अंग्रेजों के कानून की नकल नहीं होता अंग्रेजों का कानून जो गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट वो तो हमारी गुलामी के लिए था उस पर आधारित हमारी आज़ादी का सम्विधान कैसे अच्छा हो सकता है और एक और ऐसी भूल हमसे हो गई वो यह कि अंग्रेज जब गए तो उन्होंने जितने कानून बनाए थे भारत पर राज्य करने के लिए वो सारे कानून हमने जैसे के तैसे रख लिए उसमें थोड़ा भी फेर वदल नहीं किया अंग्रेजोंने 34,735 कानून बनाए थे भारत को गुलाम रखने के लिए आज़ादी के बाद भी वही 34,735 कानून चल रहे है कुछ और नए कानून हमने बनाए है वो पुराने कानूनों को ही आगे बढ़ने वाले हैं उनसे कुछ अलग नहीं अंग्रेजों का बना हुआ एक कानून है इंडियन पुलिस एक्ट अठारे सो साथ में बना वही अभी तक चल रहा है अंग्रेजों का एक कानून है आई पीसी इंडियन पीनल कोड वो अठारे सो एक सट में बना आज भी चल रहा है अंग्रेजों का एक कानूने CRPC, Criminal Procedure Code, वो 1861 में बना, आज भी चल रहा है अंग्रेजों का एक कानूने Indian Forest Act, वो अंग्रेजों ने बनाया, आज भी चल रहा है अंग्रेजों का बनाय हुआ कानूने Land Acquisition Act, वो उन्होंने बनाया, आज भी चल रहा है अंग्रेजों का बना हुआ है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक वो अंग्रेजों का है आज भी चल रहा है अंग्रेजों का बना हुआ इंडियन इलेक्सिटी एक्ट वो अंग्रेजों ने बनाया आज भी चल रहा है ऐसे 34,735 कानून जो अंग्रेजों ने भारत को गुलाम रखने के लिए बनाए वो ही आज़ादी के बाद चल रहे है इसलिए कई बार हमको ऐसा लगता है कि आज़ादी तो आई नहीं है ये तो अधूरी है ये तो अंग्रेजों को हमने भगाया येकिन अंग्रेजियत को तो हम भगा नहीं पाए अभी तक अंग्रेजों के बनाए गए कानून है तो अंग्रेजियत भी इस देश में है और इसी तरह की एक बूल हम से हुई अंग्रेज आये थे तो उनकी भाषा आई अंग्रेजी अंग्रेज चले गए तो अंग्रेजी को भगा देना चाहिए था लेकिन अंग्रेज तो भग गए अंग्रेजी अभी भी इस देश में है और हम सब के लिए तकलीफ का कारण बनी हुई है भारत में मात्र एक प्रतिशत लोग अंग्रेजी जानते है लेकिन उपर से नीचे तक सारा काम अंग्रेजी में होता है सुप्रीम कोट में बहस अंग्रेजी में होती है सुप्रीम कोट में सुनवाई अंग्रेजी में होती है सुप्रीम कोट के फैसले अंग्रेजी में आते है ना वादी अंग्रेजी जानता है ना प्रतिवादी अंग्रे जी जानता है वो अपने फैसले को समझ नहीं पाता बहस क्या हो रही है उसको कुछ मालूम नहीं पड़ पाता चुपचा बिचारा खड़ा खड़ा देखता रहता है और कानून कहता है कि हम उसके लिए नियाय कर रहे हैं सबसे बड़ा अनियाय तो ये है कि उसकी भाषा में उसके फैसले नहीं आ रहे है और हाई कोट में भी अक्सर भहस अंग्रे जी में होती है भारत की बड़ी-बड़ी केंद्रिय प्रशाशनिक परिक्षाओं को पास करना हो तो अंग्रे जी आना बहुत जरूरी है उनके लिए भारत तो बेगाना देश बना हुआ है कोई दूसरा देश बना हुआ ये भाषा भी अंग्रेजों की अभी तक हम नहीं बगा पाई ये भी हमसे भूल हो गई ऐसी कई भूले हमने आज़ादी के 63 वर्शों में की है और आज़ादी के पहले जो भूल हमने की है सबसे बड़ी भूल जिसका भुगतान आज तक ये देश कर रहा है एक राजा था जहांगीर उसका नाम था उसने अंग्रेजों की एक कमपनी को व्यापार करने का लाइसेंस दे दिया और मैं मानता हूँ कि पिछले 500 साल की सबसे बड़ी भूल वही हो गई इस इंडिया कमपनी को जहांगीर ने जब व्यापार करने का लाइसेंस दिया सन 1608 में तो शायद जहांगीर को ये भी नहीं मालूम होगा कि ये कमपनी एक दिन भारत को गुलाम बना लेग 200 वर्षों के लिए चला गया पहले कमपनी की गुलामी की हमने फिर उसके बाद में अंग्रेजों की सरकार की गुलामी की हमने 1608 से लेकर 1757 तक इस इंडिया कमपनी की गुलामी में हम रहे 1757 के बाद अंग्रेज सरकार और कमपनी की मिली जुली गुलामी में हम रहे और 1860 के बाद तो सीधे अंग्रेजों की सरकार की गुलामी में हम आ गए और इस गुलामी में सबसे बड़ा नुकसान हमारा ये हुआ कि आर्थिक रूप से हमारी बहुत लूट हुई और अंग्रेजों ने इतना लूटा इस देश को शायद दुनिया के किसी देश के इतिहास में उसकी मिसाल नहीं मिलेगी आपको आप हैरान हो जाएंगे ये सुनकर कि अंग्रेजों ने कितना लूटा और कैसे लूटा मैं पूरा विस्तार से तो नहीं बता सकता, लेकिन दो-तीन आपको उधारन जरूर दे सकता हूं इस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी यहाँ आते थे और लूट मार करते थे सबसे बड़ा अधिकारी जो इस्ट इंडिया कंपनी का भारत में होता था उसको Governor General कहा जाता था बाद में उसी को Voice Rai कहना शुरू किया अंग्रेजोन है तो East India Company का सबसे पहला जो Governor General इस देश में आया उसका नाम था Robert Clive 1757 की ये कहानी है वो बंगाल के राजा के पास आया था बंगाल का उस समय राजा था उसका नाम था सिराज़त दौला तो सिराज़त दौला के पास Robert Clive पहुंचा था और उसने ये कहा कि हमको बंगाल में व्यापार करने का लाइसंस चाहिए सिराज़त दौला ने मना कर दिया कि हम आपको व्यापार करने का लाइसंस नहीं दे सकते क्यों? तो सिराज़त दौला ने कहा कि अंग्रेजों का कुछ भरोसा नहीं है ये जहां व्यापार करने के लिए गुसते हैं उसी राज़ी पर कबजा कर लेते हैं इसलिए मैं मेरे राज़ी में अंग्रेजों को नहीं आने दूँगा उसने मना कर दिया तो रॉबर्ट कलाइब ने सिराज़त दौला को चुनोती दी और उसने ये कहा कि अगर आप मुझे व्यापार करने का लाइसेंस नहीं दे सकते तो मैं बंगाल पर हमला करूँगा और बंगाल राज़ी को जीत लूँगा और उसके बाद मियापर व्यापार करूँगा तो सिराज़त दौला ने का ठीक हमला करके देख लो अगर तुम विज़ई हो गए तो बंगाल तुमारा है और मैं विज़ई हुआ तो तुम को बंगाल से बगा दूँगा और जाना पड़ेगा इस आधार पर रॉबर्ट कलाईब और सिराज़त दौला के बीच में एक युद्ध हुआ जिस युद्ध को आपने बच्पन में इतिहास की किताबों में पढ़ा होगा प्लासी का युद्ध प्लासी एक छोटा सा इस्थान है कलकत्ता के नज़्दीक में मेदान है एक वहाँ पर युद्ध तैह हुआ और 23 जून 1757 को प्लासी का युद्ध हुआ ऐसा हम इतिहास में पढ़ते हैं लेकिन जब दस्तावेज देखना शुरू किया मैंने तो पता चला कि 23 जून 1757 को प्लासी के मैदान में कोई युद्ध ही नहीं हुआ क्या हुआ अंग्रेजों ने सिराजुद दौला को चुनौती दी थी युद्ध की तो सिराजुद दौला की सेना जब आई युद्ध के लिए तो अंग्रेजों की सेना से वो बहुत बड़ी थी ये जो रोबर्ट कलाइब था अंग्रेजों की सेना का सेना पती इसके पास सिर्फ सारे तीन सो सेनिक थे और सिराजुत दोला की जो सेना थी उसके पास अठारे हजार सेनिक थे अब आप कल्पना करिए कि अंग्रेजों के सारे तीन सो सेनिक और भारतिय सेना के अठारे हजार सेनिक युद्ध में कौन जीतेगा तो आप कहेंगे भारत की सेना जीतेगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ हुआ क्या कि जब रॉबर्ट कलाइब ने देखा कि मेरे सामने तो इतनी बड़ी सेना है और रॉबर्ट कलाइब की सेना तो बहुत छोटी सी है तो उसने युद्ध का पैतरा बदल दिया और उसने एक चाला की की और चाला की क्या की कि अपना एक आदमी उसने सिराजद दौला की सेना में भेजा और उस आदमी को ये कहा कि तुम जाकर ये पता लगाओ कि सिराजद दौला की सेना में कौन व्यक्ति है जिसको रिश्वत देकर खरीदा जा सकता है भेश्टा चार करके अपनी तरफ में लाया जा सकता है तो उसका दूत गया सिराज़ दौला की सेना में पता करने तो सिराज़ दौला की सेना का सेना पती था मीर जाफर वो पैसे का थोड़ा लालची था और कुरसी का भी लालची था तो मीर जाफर के पास जब ये गया सैनिक अंग्रेजों वाला तो मीर जाफर को उसने एक प्रपोजल दिया एक प्रस्ताओ दिया कि मीर जाफर तुम अंग्रेजों से मिल जाओ तो हम तुम को बंगाल का राजा बना देंगे, तुम अभी तक सेना पती हो, हम तुमको राजा बना देंगे, मतलब सीधासा ये है, कि मीर जाफर को प्रपोजल दिया गया, कि तुम डिफेंस मिनिस्टर हो, हम तुमको प्राइम मिनिस्टर बना देंगे, तुम हमारे साथ मिल जाओ, तो मीर जाफर ने का मुझे क्या करना पड़ेगा तो अंग्रेजों के सेना पती रोबर्ट क्लाइब ने का कि तुमको एक ही काम करना है युद्ध नहीं करना हमारे उपर हमला नहीं करना तो क्या करना रोबर्ट क्लाइब ने का कि तुम तुम्हारे सेनिकों को बोलो कि वो हमारे सामने आत्म समर्पन कर दे और हम आत्म समर्पन जब करा लेंगे तुम्हारी सेना से तो तुम्हारी सेना और हमारी सेना मिल जाएगी मिलकर मीर زाفر और रोबर्ट कलाइब सिराजव दोला का मरडर कर देंगे हत्या कर देंगे और सिराजव दोला मर जाएगा फिर तुमको राजा बना देंगे तो मीर زाफर तैयार हो गया उसको लालच आ गया और अंग्रेजों ने उसको ये भी कहा कि एक कोटी स्वण मुद्राएं भी देंगे तो स्वण मुद्राओं के लालच में और राजा बनने के लालच में वो पिघल गया, फिसल गया उसने अंग्रेजों से एक संधी कर ली और उस संधी के आधार पर 18,000 सेनिकों के सेनापती मेर जाफर ने साड़े तीन सो अंग्रेजी सेनिकों के सामने सरंडर कर दिया और अंग्रेजों के साड़े तीन सो सेनिकों ने 18,000 सेनिकों के उपर जीत हासल कर ली अभी 18,000 सेनिक और अंग्रेजों के साड़े तीन सो सेनिक मिलकर एक हो गए और इन्हों ने प्लैन बना लिया कि सिराज الدولا को मार देना है तो सिराज الدولा को मारने के लिए ये प्लासी के मैदान से चले गोड़े पर सवार होकर तो रॉबर्ट कलईब आगय आगय था साड़े 300 उसके सैनिक पीछे थे और उसके पीछे18ः हजार सैनिक थे और उन्हीं मेर जाफर भी था तो ये सब गोड़े पर चड़कर गए कहां गए मुर्शिदाबाद नाम की एक शहर तक गए क्योंकि उस जमाने में राजधानी मुर्शिदाबाद थी बंगाल की और राजा जो था वो मुर्शिदाबाद में रहता था तो रॉबर्ट क्लाइब ने अपनी डायरी में लिखा है कि मैं मेरे सैनिकों के साथ भारत के 18,000 सैनिकों को बंदी बना कर चल रहा था गोड़े पर मैं आगे आगे बैठा हुआ था भारत के सैनिक मेरे पीछे पीछे चल रहे थे और सडक पर रास्ते के दोनों तरफ भारत के हजारों लोग हमारा जलूस देख रहे थे और रॉबर्ट क्लाइब ने एक बात लखिया अपनी डायरी में कि जो भारत के लोग मेरा जलूस देख रहे थे वो मेरे जलूस पर तालिया बजा रहे थे और जो भारत के सेनिकों को मैंने बंदी बनाया है वो आग्याकारी सेनिकों की तरह सिर जुका कर चले जा रहे थे फिर वो कहता है काश एक भी भारतवासी ने मुझे पत्थर उठा के मारा होता तो मैं उसी दिन मर गया होता और भारत का इतिहास उसी दिन बदल गया होता लेकिन ये भारत वासी पत्थर नहीं मारते हैं ये तालियां बजाते रहते हैं और अंग्रेजों का स्वागत करने के लिए सड़के दोनों किनारे खड़े होते रहते हैं ये बहुत दर्दनाक वाक्य है रोबर्ट क्लाइब खुद लिकरा है कि भारत के हजारों लोग सड़के किनारे खड़ेों के ताली बजा रहे हैं और अठारे हजार सैनिक अंग्रेजों के सामने सिर जुका के चले जा रहे हैं अगर किनारे खड़े नागरिकों ने और सैनिकों ने मिलकर रोबर्ट क्लाइब को दबोच लिया होता या पत्थर मार दिये होते एक एक पत्थर भी उठा के मार दिया होता तो 18,000 पत्थर में तो रोबर्ट क्लाइब का कचुमर निकल गया होता और इस इंडिया कमपनी का सामराज जे उसी दिन इस देश में समापत हो गया होता लेकिन हम वो नहीं कर पाए और देश का इतिहास दूसरी दिशा में चला गया रॉबर्ट कलाईब और मीर जाफर मुर्शिदाबाद पहुँचकर सिराज़ दौला की हत्या कर दी सिराज़ दौला की हत्या करने के बाद मीर जाफर का एक बतीजा था मीर कासिम उसको राजा बना दिया थोड़े दिन के लिए फिर मीर कासिम को हटा दिया फिर मीर जाफर को राजा बना दिया और एक दिन रॉबर्ट कलाईब ने मीर जाफर को मरवा दिया और खुद वो बंगाल का राजा बनकर इस्ट इंडिया कमपनी का सामराज इस्थापित करके चला गया। अंग्रेजी में एक शब्द होता है हिमालेयन ब्लंडर हिमाले जैसी बड़ी भूल शायद ये वही थी जो हमसे हो गई और उसके चलते इस्ट इंडिया कमपनी का सामराज इस्थापित हो गया। और उसके बाद रॉबर्ट कलाइब साथ साल तक रहा बंगाल का गवर्नर जनरल बनके और उसने लूटा बंगाल को लूट कर धनी कठा किया। सोने चांदी हीरे जवारत और जब भरपूर मात्रा में धनी कठा हो गया तो लंदन चला गया। लंदन की पार्लेमेंट में उसको एक बार पूछा गया कि तुम भारत से क्या लूट कर लाए। तो उसने का कि सोने चांदी हीरे जवारत भारत से लेके आया। सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के, हीरे जवारत लेके आया तो उसको पूछा गया कितना लेके आये तो रावर्ट कलाइब ने जवाब दिया कि मैंने गिना तो नहीं है लेकिन अंदाज बता सकता हूँ और वो अंदाज क्या है तो वो कहने लगा कि भारत से सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के, हीरे जवारत लाने के लिए मुझे पानी के 900 जहाज किराए पर लेने पड़े इतना धन और संपत्ती में भारत से लेके आया फिर उसको पूछा गया कि ये जहाज कितना बड़ा तो वो कहता है कि एक जहाज में कम से कम साट से सतर मीटरिक टन सोने के सिक्के आ सकें इतना बड़ा तो साट से सतर मीटरिक टन, एक मीटरिक टन में हजार किलोग्राम होते हैं तो साट से सतर हजार किलोग्राम सोना आये इतना बड़ा एक जहाज और ऐसे 900 जहाज भरके वो यहां से ले गया तो आप कल्पना करिए कितना लूटा भारत को और ये रॉबर्ट क्लाइब अकेला लूटे रहा नहीं था भारत को लूटने वाला रॉबर्ट क्लाइब आया लूट कर चला गया उसके बाद वारेन हैस्टिंग आया वो लूट कर चला गया फिर उसके बाद हमारे देश में 84 अंग्रेजों के गवर्णर जर्णल आए रॉबर्ट क्लाइब वारेन हैस्टिंग गेनिंग करजन लिलित गो और विलियम वेंटिंग डलहौजी और अंतिम गवर्णर जर्णल जो उनका जिसको हम मांट बेटन कहते है तो रॉबर्ट क्लाइब से लेकर मांट बेटन तक 84 गवर्णर जर्णल आये और सब ने लूटा है इस भारत को किसी ने छोड़ा नहीं है अंतर इतना है कि रॉबर्ट क्लाइब ने कुछ ज़्यादा लूटा दूसरे उतना नहीं लूट पाए लेकिन लूटते ही रहे है और ये लूट का धन इंग्लेंड ले जाते रहे है हम लोगों ने ये 84 गवर्नर जनरलों द्वारा लूटा गया भारत से जो धन है उसका एक अनुमान लगाया है पूरा पक्का तो पता नहीं चल पाता लेकिन एक अनुमान है और वो अनुमान है कि करीब 300 लाख करोड रुपई की संपत्ती इन अंग्रेजों ने लूटी है भारत देश से 300 लाख करोड इतना बड़ा धन और संपत्ती यहां से लुटा एक छोटी सी भूल हुई जहांगीर से उसने अंग्रेजी कंपनी को व्यापार करने का लाइसेंस दिया दूसरी भूल हम से हुई कि रोबर्ट कलाइब जैसे अंग्रेज को हमने पत्थरों से मार नहीं डाला बलकि उसके जुलूस का तालियां बजा कर स्वागत किया और यह दो भूलें इतनी भारी पड़ गई पूरे देश को कि अंग्रेजों का सामराजी 2500 वर्षों तक चल पड़ा आपके मन में और एक प्रशना आएगा कि क्या इसके अलावा और भी कुछ भूलें होई हमसे हाँ होई जब इस इंडिया कंपनी को व्यापार करने का लाइसेंस मिल गया और जहांगीर नाम के राजा ने वो लाइसेंस दे दिया तो जहांगीर थोड़े दिन के बाद मर गया और जहांगीर के इस्थान पर फिर एक दूसरा मुगल बाशा आ गया और उसका नाम था औरंग जेब औरंग जेब ने जब सत्ता समाली इस देश में तो अंग्रेजों के साथ उसका जबर्जस युद्ध हुआ और सन 1688 में औरंग जेब ने पूरी East India Company की सेना को पराजित कर दिया और East India Company पूरी तरह से हार गई और औरंग जेब की शरना गती उन्होंने सुईकार की और East India Company की अधिकान सुसेनिकों को औरंग जेब ने मार डाला युद्ध में औरंग जेब के बारे में आप सबी जानते हैं थोड़ा करूर था निश्टुर था लेकिन बहुत भादुर भी था मारा उसने अंग्रेजों को और गाजर मूली की तरह से काट दिया 1688 में अंग्रेजों की सेना पूरी तरह से परास्त हुई तो औरंग जेब के पास वो अंग्रेजों की अधिकारी गए और माफी माँगी औरंग जेब से और कहा कि हम को आप माफ कर दीजे हम दुबारा कभी आपके उपर हमला नहीं करेंगे बस हम को भारत में रहने की पर्मीशन फिर से दे दीजे औरंग जेब के पहले जहांगीर ने लाइसेंस दिया और औरंग जेब ने उस लाइसेंस को मना कर दिया कि मैं इसको नहीं मानता जहांगीर से गलती होई वो गलती मैं नहीं दोरा सकता और मैं अंग्रेजों की कंपनी का लाइसेंस में रस्त करूंगा और आपको मारकेब आपस इंग्लेंड बेस दूँगा तो अंग्रेज घबरा गए, परेशान हो गए, औरंगजेब के सामने गए चरणों में गिर गए, रोने लगे, पीटने लगे चाती उसके सामने थोड़ी देर में औरंगजेब दरवित हो गया और उसने का अच्छा जाओ तुम्हें माफ किया और इस्ट इंडिया कंपनी को फिर से लाइसेंस रिन्यू कर दिया उसने और ये भूल फिर औरंगजेब कर गया कि 1688 में जब अंग्रेज पराजित हो गए तो फिर अंग्रेजों को भगाई देना चाहिए था इस देश से और लाइसेंस रिन्यू नहीं करना चाहिए था लेकिन वो लाइसेंस फिर रिन्यू हो गया और फिर इस इंडिया कंपनी हावी हो गई और फिर इस देश में उन्होंने अपना सामराज़य और व्यापार इस्थापित कर लिया यह और एक बड़ी भूल हो गई एक बूल सिराज़ुद'Dॉला के समय में एक बूल जहांगीर के समय में एक बूली और अंगजेब के समय उसके बाद और एक बूल हुई हमारे भारत देश में इस्ट इंडिया कमपनी के खिलाफ सबसे ताकतवर तरीके से लड़ने वाले कई राजा थे जिन्होंने अपना एक समूँ बनाया था एक बहुत बहादुर मराठा सामराजी के एक मालिक हुआ करते थे उनका नाम था जस्वंत राय होलकर उनकी सेना ने बहुत सारे भारती राजाओं को मिलाकर एक बड़ी सेना तयार की थी और जस्वंत राय होलकर का ये संकल्ब था कि अंग्रेजों को मार के भगा देना इस देश में से और उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ एक निरनायक लड़ाई लड़ने का फैसला किया था और ये निरनायक लड़ाई 1805 की बात है 1805 में जस्वंत राय होलकर ने सिंधिया सामरज की सेना को मिलाकर एक बड़ी सेना बनाई थी और पंजाब में एक महराजा हुआ करते थे रणजीत सिंग उनके सामने एक प्रस्ताव भेजा था कि हम तीनों राज्य मिलकर अगर अंग्रेजों से मुकाबला करेंगे तो अंग्रेजों का खात्मा हो जाएगा और अंग्रेजों को भारत से भागना पड़ जाएगा तो उसके लिए उन्होंने एक संदी करने की कोशिश की थी लेकिन दुर्भाग इस देश का ये था कि वो संदी नहीं हो पाई जस्वंत्राय हुलकर की सेना पंजाब में ब्यास नदी के पास तक आ गई थी अंग्रेजों से लड़ने के लिए और सिंदिया परिवार की और सिंदिया सामरजी की सेना को उसमें आकर मिलना था लेकिन अंग्रेजों ने चाला की करके सिंदिया के साथ एक अलग समझोता कर लिया सिंधिया परिवार में एक राजा हुआ करते थे दौलत राओ सिंधिया उन्होंने अंग्रेजों के साथ एक एग्रिमेंट कर लिया संधी कर ली और उसमें अंग्रेजों ने उनसे बचल ले लिया कि आपकी सेना कभी भी हमारे खिलाफ युद लोलने के लिए किसी के साथ नहीं जाएगी तो दौलत राव सिंदिया का ये समझोता जस्वंत राय होलकर को भारी पड़ गया तो सिंदिया की सेना वहां नहीं आई और इसी तरह से अंग्रेजों ने महराजा रंजीत सिंग के साथ एक अलग से समझोता कर लिया और महराजा रंजीत सिंग की सेना से वचन ले लिया कि वो भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए किसी का सायोग नहीं करेंगे तो महराजार रंजीत सिंग की सेना भी नहीं आई सिंदिया की भी सेना वहां नहीं पहुँची और खाली जस्वंत राय होलकर की सेना पहुँची और उसने जब देखा कि दोनों राज्यों की सेना वहां नहीं है तो भाई बहुत परेशान हो गया फिर भी उसने बहादरुई से अंग्रेजों का मुकाबला किया और अंग्रेजों को मुकाबला ही नहीं किया पराजित किया और पराजित करके वो वहां से फिर वापस लोटा लेकिन वो बहुत निराश हो गया और उसके मन में हमेशा एक बात थी कि भारत के ही राजा भारत की रक्षा करने के लिए अंग्रेजों के खिलाफ अगर अपनी सेना नहीं दे सकते तो कौन विदेशी आकर भारत की रक्षा करेगा और उसने अपने मन में ये बना लिया कि अब तो शायद भगवान भी भारत की रक्षा नहीं करेगा जब भारत के राजा अपनी सेना को अंग्रेजों के खिलाफ लड़वाने को तैयार नहीं है तब तो भगवान की ही मर्जी ऐसी है और वो निराश होके वहां से लट गया और उसके बाद जानते हैं क्या हुआ जिन अंग्रेजों ने महराजा रंजीत सिंग के साथ समझोता किया था उनी अंग्रेजों ने महराजा रंजीत सिंग का सामराज खतम करा दिया और अंग्रेजों का कब्जा पूरे पंजाब पर हो गया महराजा रंजीत सिंग के हाथ में जब तक ताकत थी अंग्रेजों ने उसका उपयोग किया और जैसे ही महाराजा रंजीत सिंग की ताकत कम होना शुरू होई 1848 के आते आते अंग्रेज पूरे पंजाब पर हावी हो गए और पूरा पंजाब अंग्रेजों के कबजे में चला गया बाद में महराजा रंजीत सिंग्ग की म्रत्यू हो गई उनकी म्रत्यू के बाद उनके बेटे को अंग्रेज पकड़ ले गए यहां से और लंदन में ले जाकर उसको कैद कर दिया और महराजा रंजीत सिंग्ग की जो धरम पत्नी थी श्रीमती जिंदा कौर उनको पकड़कर अंग्रेज ले गए उनके राजे से और बनारस में दरदर की ठोकरे खाते हुए उनका अंतिम समय बीता तो महरानी जिन्दा को और जो पंजाब की महरानी थी और महराजा रंजित सिंग का बेटा राजा दिलीप सिंग जो महराजा होना चाहिए था पंजाब का ये दोनों को अंग्रेजों ने बहुत बुड़ी दुरदशा की थी और महराजा दिलीप सिंग को तो लंडन में ले जाकर अंग्रेजों ने जबर जस्ती एक अंग्रेज लड़की से उनकी शादी करा दी और उनको हिंदू से ईसाई बना दिया और उसके बाद राजा दिलीप सिंग को आने नहीं दिया अंग्रेजों ने और जानते हैं अंग्रेजों ने क्या कर दिया कि राजा दिलीप सिंग को लंडन में बंदी बनाके महाराणी जिन्दा कौर को बनारस में निर्वासित करा के महाराजा रंजीत सिंग के खजाने का सबसे कीमती तोफा जिसको आप कोहिनूर हीरा कहते हैं वो अंग्रेज छीन कर ले गए और वो कोहिनूर हीरा अंग्रेजों की महरानी के मुकुट में जड़ा रहता है और आज तक अंग्रेजों के ही कबजे में हैं भारत में वापस नहीं आया उस कोहिनूर हीरे की कीमत दुनिया के जोहरी लगाते हैं और वो बोलते हैं कि इसकी कीमत नहीं लगाई जा सकती इसका मूल निरधारित नहीं किया जा सकता ये बे मूल है बे मिसाल है अनमूल है तो हमारा सबसे अनमूल हीरा कोहिनूर अंग्रेजों ने लूटा और वो यहीं से लूटा था पंजाब राजी से लूटा था और महराजा रंजीत सिंग के खजाने से लूटा था क्योंकि महराजा रंजीत सिंग का खजाना 1850 तक आते आते अंग्रेजों के कबजे में आ चुका था और उनका बेटा दिलीप सिंग अंग्रेजों के कंट्रोल में था वो कुछ कर नहीं सकता था बस रोता बिलखता वो अपनी दुर्दशा पर आसू बहाता रहता था आज तक वो हीरा महरानी के मुकुट में है और अंग्रेजों के देश इंग्लेंड में लंदन के एक म्यूजियम में रखा हुआ है आप कभी चाहें तो जाकर उसको देख सकते है मैं थोड़े दिन पहले गया था उस हीरे को देखने के लिए बहुत कोशिश की मैंने कि इसका मैं फोटो उतार लूँ लेकिन अंग्रेजों ने वो फोटो नहीं उतारने दिया मुझे मेरा कैमरा वही रखवा लिया मेरा मुबाइल बाहर रखवा लिया उसका फोटो नहीं उतारने दिया और वहां रहने वाले जो भारतवासी है उनको मैंने कहा कि आप तो बीस साल से पचीस साल से तीस साल से यहां रहते हैं क्या आप कभी ऐसा नहीं कर सकते हैं कि इसका एक फोटो उतार के दे दे तो कहने लगे जब यह हीरा हमारा था तब तो यह हो सकता था अब तो अंग्रेजों के कबजे में हैं तो हम भूली जाएं तो अच्छा है यह हमारी मानसिक्ता बन गई है जो भारतवासी इंग्लेंड में रहते हैं उनकी यह हैसियत हो गई है कि वो कहते हैं कि इसको तो भूली जाएं तो अच्छा है तो अंग्रेजों ने कोहिनूर लूटा यहां से अंग्रेजों ने कितने खजाने लूटे हैं यहां से और किस तरह से दुर्दशा हुई है हमारे देश की ये उसकी छोटी छोटी बाते हैं हमने कुछ भूले की हैं इतिहास में और उसमें से एक बड़ी भूल कि हम मिलकर अंग्रेजों से नहीं लड़े भारत में 565 राजा थे अंग्रेज बहुत छोटे थे उनके सामने आपको सारे अंग्रेजों को अगर खड़ा कर दिया जाए पूरे भारत में तो उनकी संख्या कुल मिलाकर 52,000 के आसपास थी आप ही सोचो 52,000 अंग्रेजों को अगर 22 करोड हिंदुस्तानी चाहते तो चीटी की तरह से मसल सकते थे एक दिन में लेकिन वो हम नहीं कर पाए क्यों न हर रियासत का एक राजा था वो दूसरे राजा से नफरत करता था दूसरा राजा तीसरे से नफरत करता था तीसरा चोथे से नफरत करता था राजाओं में आपस में एकता नहीं थी उन्होंने आपस में संबाद नहीं किये उन्होंने आपस में कोई संगठन नहीं बनाया नहीं तो अंग्रेजों का सामराजितों कभी बनी नहीं पाता इस देश में तो इतिहास से जो हमें सबक सीखना है वो ये कि अगर हम बटे हुए रहेंगे तो हम कभी भी विदेशियों का मुकाबला नहीं कर पाएंगे चाहे कितने ही थोड़े विदेशी हमारे उपर हमला करें और अगर हम संगठित रहेंगे तो कोई विदेशी की हिम्मत नहीं है जो हमारी तरफ आँक उठा कर देखे क्योंकि वो हमारे सामने टिक नहीं पाएगा तो इतिहास की इन भूलों से जो हमें सीखना है वो ये कि हम संगठित रहें सुगठित रहें कभी भी हमारे आपस की दीवारे इतनी बड़ी न हो जाएं कि हम अलग-अलग हो जाएं जैसे हमारे राजाओं ने गलती की वो गलती हम भविश्य में ना करें तो आने वाला समय कुछ और होगा और एक नया इतिहास इस देश में लिखा जाएगा तो ये जो बाते मैंने आज आपके सामने कहीं है इनके पीछे एक ही बात है जिसके लिए मैं आपके सामने ये कोशश कर रहा हूं समझाने की कि हम भारत स्वाबिमान की तरफ से एक बड़ा वियान चला रहे हैं आने वाले समय में हमारी ताकत बढ़ने वाली है अभी काफी ताकत बढ़ चुकी है थोड़े दिन में और बड़ी ताकत होने वाली है संख्या तो हमारी बढ़ने ही वाली है ताकत तो बढ़ने ही वाली है लेकिन ये बड़ी हुई ताकत अगर संगठित नहीं रहेगी तो किसी काम की नहीं रहेगी मैंने कहा ना 22 करोड भारतवासी थे और 52,000 अंग्रेज थे 52,000 अंग्रेज 22 करोड पर 2500 साल राज्ज कर गए वो एकी कारण से कि हम बटे हुए थे विभाजित थे हमारा संगठन नहीं था आपस में संबाद नहीं था एकता नहीं थी इसलिए वो हमारे उपर राज कर गए और जिस दिन हम संगठित होकर खड़े हो गए तो अंग्रेजों को यहां से भाग जाना ही पड़ा एक अच्छी घटना भी मुझे आपको सुनानी है कि अंग्रेजों के खिलाफ जब हमारे राजा एक दूसरे के अलग-अलग थे तो अंग्रेजों के खिलाफ संगठन भी बना इस देश में और वो संगठन बनाने का काम 1857 में हुआ नाना साब पेश्वा की अगवाई में नाना साब पेश्वा एक बड़ी रियास्त के मालिक थे और वो रियास्त थी पूना की जिसको हम मराटी में पुने कहते हैं पुने की रियास्त पेश्वाउं की रियास्त थी पेश्वा को अंग्रेजों के कारण पूना छोड़ कर बिठूर नाम के एक छोटे से इस्थान में रहना पड़ा था बिठूर कानपुर के पास एक छोटा सा गाउं है नाना साब पेश्वा बहां के रहने लगे थे रात दिन उनके दिल में एक ही कसक थी कि मेरा राज्य अंग्रेजों ने छीन लिया है ऐसे ही भारत के सभी राज्यों को अंग्रेजों ने छीन लिया है तो नाना साब पेश्वा ने सब राज्यों को संगठित करना शुरू किया और एक राज्य से दूसरा दूसरे से तीसरे से चौथा हर राजा के पास जाकर संगटन बनाना शुरू किया दीरे दीरे संगटन बहुत बड़ा होने लगा और उस संगटन की तरफ से ये तैह हो गया कि एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ लड़ेंगे और अंग्रेजों को मार के भगा देंगे इस देश में से क्योंकि उनकी ताकत बड़ी नहीं है अगर हम संगटित हो जाएं तो ये नाना साथ पेश्वा को समझ में आ गया उन्होंने संगटन खड़ा कर लिया ताकत इकट्थी हो गई अब उस संगटन की तरफ से एक एलान किया गया वो ये कि एक साथ पूरे भारत की पाँचसो पैंसट रियासतों में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत होगी और वो बगावत का दिन तै किया गया वो था 31 मई 1857 और नाना साथ पेश्वा ये संगटन बनाने का काम कर रहे थे 1853 पूरे देश में एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध होगा और अंग्रेजों को मार काटके हिंदोस्तान से खतम कर दिया जाएगा और आपको मैंने बताया कि ये बहुत संभव था क्योंकि अंग्रेजों की संख्या बहुत कम थी मात्र बावन हजा तो ये संभव था और ये हो जाता लेकिन वहाँ पर एक छोटी सी फिर भूल हो गई और वो भूल क्या हुई हमारे देश में एक बहुत क्रांतिकारी तेजस्वी उत्साही क्रांतिवीर नौजवान थे उनका नाम था मंगल पांडे वो अंग्रेजों की सेना में नौकरी करते थे बहरकपुर नाम के इस्थान पर उनकी पोस्टिंग थी तो उनको एक दिन किसी ने ये बता दिया कि सेना में जो कार्तूस इस्तेमाल किये जाते हैं उन कार्तूसों को चलाने के लिए मूँ से खोलना पड़ता है और उसमें गाई की चर्वी लगी होती ये मंगल पांडे को किसी ने बताया मंगल पांडे को विश्वास नहीं हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं मेरी आँखों से देखना चाहता हूँ तो जिस व्यक्ती ने उनको ये जानकारी दी उसने ले जाकर दिखा दिया कि चर्वी वाले कार्तूस कैसे तयार होते हैं तो मंगल पांडे का गुसा आसमान फड़ गया वो ज़्यादा कटर भारतिये थे गाई के प्रेमी थे गोरक्षा के मानने वाले थे उनके परिवार के लोग भी गोरक्षा को मानने वाले थे उनको जब पता चला कि गाई की चर्वी के कार्तूस बनते हैं इसका माने गाई का कतल किया जाता है फिर उसकी चर्वी से कार्तूस बनाए जाते हैं और वो हमको मूँ से खोलने पड़ते हैं तो हमारा तो धर्म रष्ट हो रहा है तो उन्होंने तै कर लिया कि इन अंग्रेजों को सबक सिखाना है तो वो भी नाना साहब पेशवा के संगठन में शामिल हुए और नाना साहब पेशवा ने तारीख तै की थी कि 31 माई को एक साथ पूरे देश में विद्रो होगा लेकिन मंगल पांडे ने वो 31 माई का इंतजार नहीं किया उन्होंने 29 मार्च 1857 को ही बगावत शुरू कर दे अकेले तै हुआ था कि पूरे देश में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत होगी 31 माई को उससे काफी पहले 29 मार्च को ही उन्होंने बगावत कर दी और उन्होंने क्या किया एक अंग्रेज अदिकारी था उसका नाम था मेजर हूसन उसको गोली मार दी मंगल पांडे ने बैरकपुर में और भरी सभा में गोली मारी सेना की परेड होने के लिए सैनिक मैदान में खड़े थे मेजर हूसन कुछ आदेश दे रहा था मंगल पांडे ने मेजर हूसन को एक सवाल पूछा कि क्या हमको जो कार्तूस दिये जाते हैं उसमें गाई की चर्बी मिली होती है तो मेजर हूसन ने कोई जवाब नहीं दिया फिर मंगल पांडे ने पूछा क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं हमको जो कार्तूस दिये जाते हैं उसमें गाई की चर्बी मिली होती है मेजर हुसन ने न हां कहा न ना कहा बस सी सी पे गुस्सा आ गया मंगल पांडे को तो मंगल पांडे के पास अपनी बंदूक थी गोली उन्होंने मेजर हुसन को मार दी जैसे मेजर यूसन मरा और गिरा तो उसके नजदीक में एक अंग्रेज अधिकारी खड़ा था उसका नाम था करनल वाग वो जपट्टा मारके मंगल पांडे को पकड़ने के लिए आगे बढ़ा मंगल पांडे ने दूसरी गोली उसको मार दी और वाग भी वही डेर हो गया उसके बाद एक तीसरा अंग्रेज अधिकारी आगे बढ़ा और मंगल पांडे ने बंदूक के आगे का वो होता ना छुरा लगा हुआ वो उसके पेट में गुसेर दिया और वो भी धराशाई हो गया तीन अंग्रेज अधिकारी वहां मर गए तडप तडप कर उसके बाद मंगल पांडे चिल लाया और उनके जो सयोगी सैनिक थे और कहा कि मैं अकेला अगर तीन अंग्रेजों को मार सकता हूँ तो तुम सब मिलकर कितने अंग्रेजों को मार सकते हो उठो आगे बढ़ो क्रांटी का समय आ गया जितने अंग्रेज अधिकारी हैं इन सब को मार दो यहां पर लेकिन मुश्किल यह हो गई कि बाकी जो सैनिक थे उन्होंने कहा कि हमने तो 31 मई का संकल प्लिया हुआ है और आप अभी हम से कह रहे हो क्रांटी करने को सारे देश में 31 मई को क्रांटी होगी और आप कहते हो आज ही करो तो वो धरम संकट में थे कि नाना साहब पेशवा के संगठन से चुँकी जुड़ चुके है तो संगठन का आदेश माने या मंगल पांटे का अदेश माने इसी उधेर बुन में वो कुछ नहीं कर पाए किंक करतव बिमूड हो गए और उतनी देर में अंग्रेजों की फौज आ गई और अंग्रेजों की फौज ने मंगल पांटे को पकड़ लिया और मंगल पांडे ने कोशिश की कि वो अपने को गोली मार के खतम करें लेकिन वो गोली उनके शरीर को छूती हुई निकल गई, वो जीवित रह गई अंग्रेजों ने फिर उनके खिलाफ मुकदमा चलाया, कोट मार्शल हुआ और 8 अपरेल 1857 को मंगल पांडे को फांसी पे चड़ा दिया अंग्रेजों ने और 8 अपरेल 1857 को जब मंगल पांडे को फांसी हो गई तो सारे देश में ये खबर आग की तरह से फैल गई मंगल पांडे की सेना के जो सैनिक थे उनके सही होगी उन्होंने छोटे-छोटे समूह बना लिये और वो समूह के रूप में गाउं-गाउं गूमना शुरू कर दिया और 31 मई को जो करांती होने वाली है उस करांती की तैयारी में वो सब लग गए लेकिन फिर एक छोटी सी भूल हो गई कि जो सैनिक गाउं-गाउं गूमकर करांती की तैयारी में लगे हुए थे वो सब को बता रहे थे 31 मई को करना है 31 मई को करना है लेकिन यहां मेरट हमारे नजदीक में है यहां मेरट में कुछ आती उत्साही नوجवानों ने कहा 31 मई तक कौन इंतजार करेगा अभी करना तो मेरट में 10 मई को करांती शुरू हो गई और मेरट में जो भारतिय सैनिक थे अंग्रेजों की सेना में उन्होंने बगावत करके अंग्रेजों के घर जला दीये और जो अंग्रेज थे उनको मार डाला और फिर वो सैनिक मेरट से दिल्ली चले गए और दिल्ली जाकर उन्होंने ये कहना शुरू किया 31 माई तक कौन इंतजार करेगा अभी करो तो दिल्ली के सैनिक भी उनकी हां में हां मिला के 12 माई को दिल्ली में करांती हो गई फिर 13 माई को दिल्ली के पडोस में हो गई और ऐसे करके वो 31 माई सब को भूल गई और उसके पहले ही सारा खेल शुरू हो गया अब इसमें गड़बर क्या हुई कि उस जमाने में कम्मिनिकेशन तो था नहीं टेलीफोन का कमिनिकेशन तो था नहीं टेलीग्राम का कमिनिकेशन था नहीं रेडियो का उस जमानी में सूचनाओं को पहुचाने के लिए एक-एक व्यक्ती गाउं गाउं जाता था तो पहले सूचना पूरे देश में गई थी 31 मई की अब बाद में ये मेरट में और दिली में जब करांटी हो गई तो कौन ये सूचना पहुचाए जाकर गाउं गाउं कि सब कुछ 14 मई को ही करना है या 15 मई को करना है तो कुछ जगे हुआ और कुछ जगे वो 31 मई का इंतजार हुआ अंग्रेजों को इस बीच में समय मिल गया और उस पूरी करांटी को एक तरफ जो सफल होने वाली थी तीन महिने में ही अंग्रेजों ने उसको दबा दिया और अंग्रेजों ने अपनी बहुत सारी सेना मंगाली बाहर से फिर से उनकी सेना आ गई और इस करांथी को पूरा दबा दिया और जब ये करांथी दबी तो जिस बिठूर में नाना साथ पेश्वा ने संकल्प लिया था देश को आज़ाद कराने का उस बिठूर के 24,000 लोगों को अंग्रेजों ने गर्दन से काट दिया बिठूर में तीन महीने के छोटे बच्चे से लेकर 90 साल के बुजर्ग तक किसी को अंग्रेजों ने जिन्दा नहीं छोड़ा सब को गर्दन से काटा और दीरे दीरे सारे करांथी वीरों के घर परिवारों को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया और दुर्भा के उस समय ये भी हुआ कि भारत के कुछ राजाओं ने अंग्रेजों की मदद कर दी उसमें और अपनी सेना अंग्रेजों को दे दी ऐसे भारत के 20 राजा हुए उस समय जिनों ने अंग्रेजों को मदद करके सेना दे दी और उसी में फिर अंग्रेज जीत गए और भारत 1857 में ही आज़ाद हो जाता उसके बाद फिर हमको लगबग 90 साल इंतजार करना पड़ा और 1947 में जाकर आज़ाद हुआ एक बार मौका आया हम 1757 में आज़ाद हो जाते जो रॉबर्ट कलाइब को पत्थरों से मार दिया होता दूसरा मौका आया उसके भी पहले 1688 में जब औरंग जेब ने अंग्रेजों को पराज़ित किया हम तब भी आज़ाद हो जाते तीसरा मौका आया जब 1805 में जस्वंत राए होलकर महराजा रंजीत सिंग और दौलत राव सिंदिया की सेना मिल जाती और अंग्रेजों को पराज़ित करते तो हम 1805 में आज़ाद हो जाते लेकिन ये तीनों मौके हमें गवाने पड़े फिर 1857 में ये शुरू हुआ उसमें भी हमारी जल्दवाजी में अति उत्साह में हम नहीं कर पाए और फिर अंत में जाकर 1947 में ही आज़ाद हो पाए तो इस पूरी कहानी से एक ही बात पता चलती है कि संगठन का निर्देश और संगठन का आदेश अगर हम पालन ना करें तो भारत की आज़ादी 90 साल पीछे चली जाती है 90 साल सुतंतरता के लिए संगर्श करना पड़ता है और लाखों शहीदों की कुर्बानी देनी पड़ती है इसलिए मैं आप से विनम्रता पूरवक यही कह रहा हूँ कि हम भारत स्वाविमान के लोग आगे बढ़ रहे हैं हमारा संगठन बढ़ रहा है तो आप ध्यान रखना कि संगठन का आदेश और संगठन का निर्देश बहुत महतुपूर होता है अगर आपने उसको ध्यान नहीं दिया तो आने वाले समय में हमारे सामने भी यही हो सकता है जो नाना साहब पेशवा के सामने हुआ था या बाकी करांतिवीरों के सामने हुआ था इसलिए हमारे संगठन से जो आदेश आएगा जो निर्देश आएगा उसी का पालन पूरी ताकत के साथ हम करेंगे उसमें अपना उत्साह और अपना अती उत्साह नहीं जोडेंगे नहीं तो फिर गडबड़ हो जाएगी आने वाले समय में हमें भी कोई बड़े आंदोलन करने पड़ेंगे तो एक तारीख तय होगी एक dyn तय होगा और उसी तारीख और उसी दिन को सारे देश में एक साथ हमें वो काम करना है ये बात हमें हमेशा के लिए ध्यान रखनी है और ये बात अगर आपके ध्यान में आती है तो मैं मानता हूँ कि मेरे आज के इस व्याख्यान की सार्थकता होगी क्योंकि इतिहास की ये बातें सिर्फ इसलिए बताई जाती है कि हम इनसे सबक सीखें और भविश्य में वो गलतिया ना करें जो हमारे पुर्खों से हो गई मैं इश्वर से प्रार्थना करूंगा परंपिता परमात्मा से प्रार्थना करूंगा कि हर भारत स्वाविमानी भाई बहन को इतनी शक्ति और इतनी बुद्धी दे और इतनी तेजस्विता दे और इन सबसे ज़्यादा विवेक इतना दे कि वो संगठन के निर्देश और आदेश की अवेहलना ना करें उसी आदेश और निर्देश पर अपने जीवन की पूरी ताकत लगा कर काम करने की तैयारी करें इस भावना के साथ आप सभी का बहुत बहुत आभार बहुत बहुत धन्यवाद